हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Myself Tarachand, team math CLC Sikar. So आज हम लोग अपने DTS30 के अंदर जो अपना मैथ्स का दसवां पेपर है उसके अंदर डिस्कस करने वाले हैं function, ITF और METHOD OF DIFFERENTIATION। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं। आप लोगों की पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी, आप सब लोग अच्छे से टेस्ट दे रहे होंगे। सो चलिए डिस्कस करते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। और फर्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, find the domain of this function. Function दे रखा है आपको cos inverse two upon two plus sine x, जहां पर आपके सामने uh, आपको इसकी क्या करनी है, डोमेन फाइंड आउट करनी है। तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले देखिए, क्योंकि ये कॉस इनवर्स के अंदर है और अगर ये कॉस इनवर्स के अंदर है, ठीक है, तो ये क्या होना चाहिए, माइनस वन से वन के बीच में होना चाहिए। बट उसके पहले हम एक बार ये चेक कर लेते हैं कि ये जो एक्सप्रेशन है एक्चुअली इसकी वैल्यू आ कहाँ रही है। हो सकता है ये माइनस वन से वन के बीच में ही आ रहा हो, तो फिर हमें वो वाली कंडीशन चेक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमें ये पता होता है कि साइन एक्स जो होता है वो माइनस वन से वन के बीच में होता है हमेशा। इसके अंदर अगर हम टू ऐड करेंगे तो ये वन हो जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा टू प्लस साइन एक्स और इधर आ जाएगा अपने पास थ्री। तो ये आएगा हमारा वन से लेकर के थ्री के बीच में। अब क्या आपको क्या करना है, इसको इसको रेसिप्रोकल करना है। तो इसका जब रेसिप्रोकल करेंगे तो ये आ जाएगा वन बाई थ्री से लेकर के one upon two plus sine x, ठीक है, और इधर से इसका जो रेसिप्रोकल होगा वो आपका वन ही आएगा, ठीक है। और फाइनली अगर हम बात करें, ठीक है, तो अपने पास में क्या आएगा, अपने पास में इसको क्या करना है, टू से मल्टीप्लीकेशन करना है। सो टू से जब इसमें मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो फाइनली हमारे पास में आएगा टू बाई थ्री से लेकर के two upon two plus sine x जो होगा, ठीक है ना, वो कहाँ तक आ जाएगा, टू तक आ जाएगा। तो एक्चुअली जो इसका, इस एक्सप्रेशन की जो वैल्यू आ रही है हमारी, वो कहाँ से कहाँ आ रही है, वो टू बाई थ्री से लेकर के टू के बीच में आ रही है। लेकिन हमें ये पता है कि कॉस इनवर्स जो होगा वो ये वाली रेंज तो नहीं लेगा, ठीक है, और ये वाली रेंज नहीं लेगा, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हो गया कि इसकी अगर हम डोमेन की बात करें तो इसके अंदर हम ये सारी वैल्यूज नहीं पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो हम इसमें से कौन सी वैल्यूज इसमें पुट कर पाएंगे, तो क्योंकि टू बाई थ्री से छोटा तो कोई नंबर आ ही नहीं रहा है, तो हम क्या करेंगे, इस टू बाई थ्री से लेके टू तक की वैल्यूज ना सब्सटीट्यूट करके हम इसमें क्या करेंगे, हम इसमें टू बाई थ्री से लेकर के वन तक की वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे, two divide by two plus sine x से लेकर के वन तक, और इससे देखते हैं कि हमारे पास में एक्स क्या आएगा, वही अपना क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। सो चलिए दोबारा देखते हैं। सबसे पहले इसको अगेन टू से डिवाइड कर दिया और टू से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा वन बाई थ्री से लेके one upon two plus sine x, और इधर आ जाएगा अपने पास में कितना, वन बाई टू।
इसके बाद में इसको रेसिप्रोकल कर दिया तो ये वैल्यू आ गई आपकी टू से लेकर के टू प्लस साइन एक्स कहाँ तक, थ्री के बीच में आ गई। और यहाँ से जब आप टू को सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये वैल्यू आएगी आपकी कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेकर के साइन एक्स की वैल्यू आ गई वन के बीच में। और साइन एक्स आपका जीरो से वन के बीच में आ रहा है, इसका क्या मीनिंग हुआ, इसका मीनिंग ये हो गया कि आपको क्या करना है, जीरो से लेकर के वन साइन एक्स कब होगा ये बताना है। तो आप सबको पता होगा कि साइन एक्स का जो ग्राफ होता है वो कैसा होता है, वो कुछ इस टाइप का होता है। तो साइन एक्स की वैल्यू जीरो से वन के बीच में कब होगी, इस वाले इंटरवल के अंदर, ठीक है ना, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, जो कि आपका जीरो से लेकर के पाई तक का इंटरवल है। लेकिन जीरो से पाई तो ये पहला इंटरवल है, ऐसे ही आपके पास में आगे भी आ सकता है, यहाँ पर भी आ सकता है वापस, तो ये वापस टू पाई से लेकर के आपका थ्री पाई तक आ जाएगा, ऐसे पीछे भी आ जाएगा। तो इसके अंदर अगर हम टू एन पाई ऐड कर दें जीरो से पाई में, तो हमें मिलेगा ये वाला जो आंसर है, जो कि हमारा सही आंसर होगा टू एन पाई से लेके two n plus one pi तक, और यही हमारी क्या हो जाएगी, इस फंक्शन की डोमेन हो जाएगी, ठीक है। इसका जो प्रांत होगा वो पहला ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। और क्वेश्चन नंबर टू क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर टू के अंदर हमें दे रखा है कि let f x be a real valued function, ये कोई एक रियल वैल्यूड फंक्शन है, तो इसकी रेंज, डोमेन और पीरियड के बारे में बात करते हैं, ठीक है, कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि इसकी डोमेन क्या होगी, तो देखिए ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर तो कोई भी नंबर आ सकता है, ठीक है, और ग्रेटेस्ट इंटीजर में कोई भी नंबर आ सकता है। तो हम आगे चलेंगे लॉग के अंदर, तो लॉग के अंदर हमेशा पॉजिटिव नंबर आना चाहिए। तो यहाँ पर मॉड लगा हुआ है और मॉड लगा हुआ है that means sine of pi x upon five की जो वैल्यू होगी, अगर मॉडुलस लगा हुआ है तो वो वैल्यू आपकी जीरो से लेकर के और वन के बीच में ही आएगी हमेशा, ठीक है। ये किसकी रेंज होगी, mod of sine pi x upon five belong to हमेशा क्या होगा, जीरो से वन होगा, और जीरो से वन होगा इसका मतलब ये हो गया कि अब लॉग इसमें से कौन से इनपुट लेगा, तो लॉग इसमें से कौन से इनपुट लेगा, वो लेगा आपका जीरो से लेकर के वन तक के, क्योंकि जीरो तो लॉग के अंदर अनडिफाइंड हो जाएगा। और जीरो से वन इसके अंदर जब आप पुट करेंगे और या एक तरीके से ऐसे चेक करेंगे कि sine pi x upon five का जो मॉडुलस होगा वो जीरो से वन कब होगा, ठीक है, तो जीरो से वन हमेशा नहीं होगा, ठीक है ना, हर वैल्यूज पे नहीं होगा, क्योंकि जैसे x की वैल्यू अगर फाइव आ जाएगी, ठीक है, तो ये जीरो आ जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि डोमेन में फाइव नहीं आएगा, ऐसे डोमेन में टेन नहीं आएगा, फाइव के मल्टीपल्स नहीं होंगे। और आपको दे रखा है कि डोमेन इसकी ऑल रियल नंबर है, तो ये ऑप्शन आपका क्या हो गया, गलत हो गया।
अब बात करें इसकी रेंज की, तो देखिए अगर लॉग के अंदर जीरो से वन के बीच की वैल्यूज है तो देखिए जब लॉग के अंदर आप सब जीरो से वन के बीच की वैल्यूज पुट करते हैं तो आप सबको पता होगा कि जीरो से वन जब लॉग में पुट करेंगे, ठीक है, तो उसका जो आउटपुट आता है वो नेगेटिव आता है, और नेगेटिव आता है इसका मतलब उसकी जो रेंज होगी ना वो आएगी माइनस इन्फिनिटी से लेकर के जीरो तक आएगी, और माइनस इन्फिनिटी से जीरो रेंज आएगी। आपको रेंज दे के जीरो और वन दो एलिमेंट, ये भी पॉसिबल नहीं है। अब बात करते हैं पीरियड के बारे में, और पीरियड के बारे में अगर देखेंगे तो देखिए log sine pi x upon five का मॉडुलस का अगर पीरियड निकालना है तो देखिए अगर अंदर वाला फंक्शन पीरियोडिक है तो ऑल ओवर फंक्शन भी पीरियोडिक होगा, और उसका जो पीरियड होगा वही आपके पूरे फंक्शन का पीरियड होता है। तो mod sine pi x upon pi का पीरियड कैसे होगा, मॉड का होता है, मॉड साइन एक्स होता तो पाई, और क्योंकि पाई एक्स अपॉन फाइव है तो उसको पाई अपॉन फाइव से डिवाइड कर देंगे, सो पाई से पाई कट जाएगा और आपका जो पीरियड हो जाएगा वो कितना आ जाएगा, वो फाइव आ जाएगा। लेकिन फाइव इसका क्या है, फंडामेंटल पीरियड होगा, और यहाँ पर आपको सिर्फ पीरियड बोला गया है, इसका मतलब ये हो गया कि इस जो पांच के जो मल्टीपल्स होंगे ना वो भी आपके पीरियड होंगे। तो अकॉर्डिंग टू दी ऑप्शन आपका अगर पीरियड बोला गया है तो तीसरा ऑप्शन आपका सही होगा। अगर फाइव इसका फंडामेंटल पीरियड है तो टेन भी इसका पीरियड होगा, ठीक है ना। हाँ, अगर इसमें बोल देते कि फंडामेंटल पीरियड क्या होगा तब जरूर फाइव होता, बट क्योंकि पीरियड बोला गया है और अकॉर्डिंग टू क्योंकि बाकी दो ऑप्शन गलत हो चुके हैं तो आपका तीसरा ऑप्शन जो होगा यहाँ पर वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर देखिए आपको बोला गया है कि which of the following is the complete solution set of this inequality. इस इनइक्वलिटी का कंप्लीट सॉल्यूशन सेट कौन सा है वो आपको बताना है। तो देखिए जैसा डेटा दे रखा है, ये वाला डेटा को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि इसमें x को cos theta put कर दे तो अपना काम हो सकता है। तो चलिए पहले राइट हैंड साइड में cos theta put करते हैं, देखते हैं कितना आएगा। तो ये आएगा cot inverse two cos square theta minus one, और नीचे आ जाएगा आपके सामने टू cos theta, और आगे वाली टर्म हो जाएगी one minus cos square theta का root that is sine theta. इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं थोड़ा, देखते हैं कितना आएगा। तो ये आएगा देखिए आपका कॉट इनवर्स ऊपर हो जाएगा cos two theta divide by नीचे हो जाएगा two sine theta cos theta that is sine two theta, जिसको आप क्या लिख सकते हो, जिसको आप लिख सकते हो cot inverse cot two theta.
और देखिए cot inverse cot two theta जो होगा वो आपका किसके इक्वल होना चाहिए, क्योंकि हमने देखिए x को थीटा लिया है, ठीक है, x को हमने क्या लिया, cos theta लिया है, तो ये आपका टू थीटा के बराबर होना चाहिए, और ये टू थीटा के बराबर तब होगा, ठीक है, क्योंकि देखिए हमेशा ये टू थीटा के बराबर नहीं होता है, ये टू थीटा के बराबर तब होगा जब x आपका कैसा होगा, जीरो से वन के बीच में होगा। क्यों? क्योंकि x अगर जीरो से वन के बीच में होगा तभी आपके सामने जो cos inverse cos x cos theta होता है वो क्या होता है, टू इस वाली लाइन के x के इक्वल आता है, नहीं तो फिर आपके पास में ये इधर आगे चल करके टू पाई माइनस एक्स या इधर चल करके माइनस एक्स के बराबर हो जाता है। क्लियर है? हाँ, अगर x zero से वन के बीच में हो गया, ठीक है, तो फिर ये आपके पास में क्या हो जाएगा, ये क्योंकि इसी डोमेन में आ जाएगा जीरो से वन वाले में, तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, पहला ऑप्शन हो जाएगा x belong to zero से वन, ठीक है। माइनस वन से जीरो में ये आपका कॉस इनवर्स माइनस थीटा जो होगा, ठीक है ना, वो टू थीटा के बराबर नहीं होगा, फिर वो माइनस टू एक्स के बराबर आ जाएगा, ठीक है, आ, जो कि आपका क्या होगा, सही आंसर नहीं होगा। तो चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर, ऐसे माइनस वन से जीरो में नहीं होगा, और आप बाकी पॉइंट्स पर भी देख सकते हो, x इक्वल टू जीरो तो पुट करके भी देख सकते हो, x इक्वल टू जीरो पर तो कैसा होगा, अनडिफाइंड होगा, ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको दिखाई दे जाएगी। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर आपको बोला गया है कि the domain of the function, again आपको इस फंक्शन की डोमेन निकालनी है। तो चलिए बात करते हैं। देखिए डोमेन की अगर बात करें, ऊपर कोट इनवर्स एक्स है, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना, इसकी डोमेन ऑल रियल नंबर होती है, इसमें आप कुछ भी पुट कर सकते हो, ठीक है। बट नीचे जो है इसको प्रॉब्लम होगी, और इसको कहाँ कहाँ प्रॉब्लम होगी देखिए, x square minus greatest integer of x square. देखिए रूट वाली जो टर्म है वो आपकी नेगेटिव नहीं होनी चाहिए, और साथ में क्योंकि डिवाइड में है तो वो जीरो भी नहीं होनी चाहिए। So x square will be greater than greatest integer of x square, ये इससे ग्रेटर होना चाहिए। तो ये इससे ग्रेटर कब होगा, तो देखिए इसके अंदर आप x की कोई भी अगर फ्रैक्शन वाली वैल्यू पुट करोगे ना तो हमेशा ये इससे बड़ा ही होगा, क्योंकि आप सबने पढ़ा है कि x जो होता है ना वो हमेशा ग्रेटेस्ट इंटीजर x से बड़ा होता है, तो x square भी हमेशा greatest integer of x square से बड़ा होगा। दूसरी बात करें कि ये दोनों बराबर कब होंगे, क्योंकि एक्स स्क्वायर हमेशा इससे बड़ा कब होगा, फ्रैक्शन पर तो बड़ा होगा, बट इंटीजर्स पर क्या होगा उसके बारे में अगर देखें तो इंटीजर्स पर ये दोनों बराबर होंगे। इसका मतलब ये हो गया कि इंटीजर्स पर ये जीरो हो जाएगा, तो x की वैल्यू आपकी क्या नहीं होनी चाहिए, इंटीग्रल नहीं होनी चाहिए, और x नहीं एक्स स्क्वायर इंटीजर नहीं होना चाहिए। इसका मतलब x जो है आपके पास में वो किसी इंटीजर का रूट नहीं होना चाहिए।
ठीक है, और x किसी इंटीजर का रूट नहीं होगा और बाकी कोई भी रियल नंबर हो सकता है, तो ऐसा जो आंसर हो जाएगा आपके पास में वो थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, यूनियन जीरो मीन्स जीरो भी नहीं आना चाहिए क्योंकि जीरो पर भी क्या हो जाएगा, जीरो आ जाएगा। ठीक है, बाकी कोई भी रियल नंबर हो सकता है आपका फ्रैक्शन वाला, तो थर्ड ऑप्शन आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये गलत हो जाएगा, ये क्यों गलत हो जाएगा, क्योंकि देखिए आपको हर पॉइंट पर दिक्कत नहीं आएगी। जैसे आप n equal to to पर अगर बात करें तो टू पर ये तो फोर आएगा, ठीक है, एक्स की वैल्यू अगर टू लें तो उधर से फोर आएगा, ठीक है, और इधर से अगर आप x की वैल्यू, एक्स स्क्वायर की वैल्यू, क्योंकि यहाँ पर हम किसकी वैल्यू निकाल रहे हैं, x की वैल्यू निकाल रहे हैं, ठीक है, तो x square की x की वैल्यू आपके पास में रूट एन के बराबर नहीं होनी चाहिए, मीन्स एक्स स्क्वायर आपका इंटीजर नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। एक्स स्क्वायर अगर इंटीजर नहीं होगा तो आपका काम चल जाएगा। अब देखो x क्या इंटीजर के बराबर हो सकता है, ठीक है, अच्छा जैसे फॉर एग्जांपल मैं सारे इंटीजर्स की अगर बात करूं, ठीक है, तो इसमें जैसे वन पुट करूंगा, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा वन स्क्वायर, और इधर भी ये कितना हो जाएगा वन हो जाएगा। ऐसे जब टू पुट करूंगा तो उधर आ जाएगा आपके पास में कितना, एक्स स्क्वायर की वैल्यू अगर टू आ जाए, ठीक है ना, एक्स स्क्वायर की वैल्यू अगर टू आ गई तो एक्स कितना हो जाएगा आपके पास में, एक्स हो जाएगा आपके पास में रूट टू, ठीक है, और रूट टू पर हमें यहाँ पर दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि रूट टू पर ये तो टू हो जाएगा, जबकि इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स स्क्वायर जब टू होगा, ठीक है, तो ये वन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पास में जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, वो थर्ड ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं question number four. Question number four क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर हो गया। Question number five, question number five में आपको दिया है फंडामेंटल पीरियड। देखिए क्या है, इसका फंडामेंटल पीरियड निकालना है तो इसको पहले क्या करेंगे, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे। और सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, इन दोनों में फॉर्मूला लगाते हैं। देखिए sine C plus sine D का, तो ये हो जाएगा two time sine C plus D by two five x into cos C minus D by two six minus four two x upon x that is x, plus ये है three into sine five x divide by, नीचे cos C plus cos D का फॉर्मूला लगाएंगे तो ये हो जाएगा two time cos C plus D by two that is again five x six plus four ten by two five into cos C minus D by two is cos x plus three time cos five x. तो देखिए क्या होगा, ऊपर से साइन फाइव एक्स कॉमन आ जाएगा और अंदर बचेगा आपके सामने two cos x plus three, और नीचे से आपका कॉमन आ जाएगा कॉस फाइव एक्स, और यहाँ पर आपके पास में कितना आ जाएगा, यहाँ पर भी आ जाएगा two cos x plus three.
देखिए इससे ये तो कट जाएगा और इससे ये कट जाएगा तो आपके पास में आ जाएगा सिर्फ टेन फाइव एक्स, और इसका पीरियड आप बहुत आराम से निकाल सकते हो। टेन एक्स का पीरियड पाई होता है और इसको फाइव से डिवाइड करेंगे तो इसका जो फंडामेंटल पीरियड होगा वो पाई आ, पाई अपॉन फाइव आ जाएगा, और इस तरीके से आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो सही होगा। अब देखिए इसके जो मल्टीपल्स होंगे ना वो भी आपके पास में पीरियड होते हैं, ठीक है। बट क्वेश्चन में भी जैसे आपको बोल दिया गया कि फंडामेंटल पीरियड क्या होगा, और बाई चांस अगर सिंगल चॉइस क्वेश्चन होता और सिर्फ पीरियड भी लिखा हुआ होता तो भी हम फंडामेंटल पीरियड ही निकालते, क्योंकि पहली चॉइस हमारी हमेशा फंडामेंटल पीरियड होता है। अगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होता तो फिर हम आ, सारे पीरियड्स के बारे में आपका आंसर सही से दे देते। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर आपको बोला गया है कि the sum of the solution of this equation. देखिए ध्यान से, इस ये इक्वेशन दे रखी है आपको थ्री पाई बाई टू के बराबर, और यहां पर देखिए दोनों जगह पर क्या है, रूट है, ठीक है, और दोनों जगह पे रूट है ना, तो ये भी नंबर हमेशा पॉजिटिव होगा और ये नंबर भी हमेशा पॉजिटिव होगा। और आप सबको पता होगा कोई भी अगर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो, अगर आप उसके उसके अंदर अगर कोई भी पॉजिटिव नंबर पुट किया है तो उसकी रेंज जीरो से पाई बाई टू ही हो सकती है। वैसे देखिए साइन इनवर्स की रेंज माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होती है, लेकिन माइनस पाई बाई टू से जीरो तब आती है जब वो नेगेटिव होता है, उसका इनपुट कैसा हो, नेगेटिव हो। ऐसे ही कॉस इनवर्स की रेंज पाई बाई टू से पाई के बीच में तब आती है जब एक्स नेगेटिव हो। तो यहाँ पर क्योंकि रूट है तो हमेशा पॉजिटिव होगा, तो इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है वो पाई बाई टू हो सकती है, और इसकी भी मैक्सिमम वैल्यू पाई बाई टू हो सकती है, जो टू के साथ मल्टीप्लाई होकर के कितनी हो जाएगी आपके सामने, पाई हो जाएगी। तो दोनों का जो सम हो सकता है आपके सामने वो मैक्सिमम थ्री पाई बाई टू ही आ सकता है, और वो थ्री पाई बाई टू दे रखा है, तो ये तभी होगा जब इन दोनों की वैल्यू क्या आए, मैक्सिमम आए। और साइन इनवर्स एक्स आपका मैक्सिमम कब होगा, जब root over x square plus x plus one कितना हो जाए आपका, वन आ जाए, तभी ये क्या होगा, पाई बाई टू। और ये आपके सामने कब होगा, root over x square plus x कितना हो जाए आपके पास में, जीरो हो जाए, क्योंकि जीरो पर ये कितना होता है आपका, ये आपका पाई बाई टू होता है। तो यहां से देखिए आपके सॉल्यूशंस आएंगे x इक्वल टू जीरो और माइनस वन, और इसके अंदर अगर आप चेक करें इसको पुट करके, क्योंकि जो भी आंसर आएगा वो इसी में से हो सकता है, तो x equal to zero put करते हैं तो x इक्वल टू जीरो पर इसकी वैल्यू कितनी आएगी फंक्शन की, y की वैल्यू वन आ रही है जो इसको सेटिस्फाई कर रही है, मीन्स x इक्वल टू जीरो आपका सॉल्यूशन सही होगा। ऐसे ही x इक्वल टू अगर इसमें माइनस वन पुट करें, x इक्वल टू माइनस वन पर आ, कितना आ रहा है y, तो ये होगा one minus one plus one का रूट, जो कि ये भी वन आ रहा है, that means ये भी इसको सेटिस्फाई कर रहा है। इसका मतलब ये हो गया कि जीरो और माइनस वन दोनों के ऊपर इसका जो सम आएगा वो थ्री पाई बाई टू आएगा, और आपको इन दोनों सॉल्यूशन का सम पूछा गया है तो सम कितना आ जाएगा आपका, माइनस वन आ जाएगा, और आपका सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर, सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर आपको इस इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री को सॉल्व करना है। देखिए क्या है ये, देखिए एक तो है cos inverse cos eight pi by seven और एक है tan inverse tan eight pi by seven. तो देखिए आप सब लोगों ने पढ़े होंगे कॉस इनवर्स कॉस एक्स का जो ग्राफ होता है ना वो ऐसे चलता है, ठीक है ना, और ये जो पॉइंट होते हैं टू पाई फोर पाई ऐसे होते हैं। तो आपको सबसे पहले देखना है cos inverse cos eight pi by seven जो कि कहाँ लाई करेगा, यहाँ पर कहीं लाई करेगा एट पाई बाई सेवन। तो इसका जो आंसर होगा वो कितना आएगा, पहले वाले का cos inverse cos eight pi by seven जो होगा वो किसके बराबर होगा, वो एट पाई बाई सेवन के बराबर नहीं होगा, वो इस लाइन के करस्पॉन्डिंग आएगा। और इस लाइन का जो समीकरण होगा वो होगा y बराबर कितना, ये टू पाई से पास कर रही है और माइनस एक्स इसकी स्लोप है, तो ये होगा टू पाई माइनस एक्स, ठीक है। और यहाँ पर जब टू पाई माइनस एक्स की जगह पर क्या पुट करना है आपको एट पाई बाई सेवन, तो एट पाई बाई सेवन जब पुट करेंगे तो यहाँ से आपको मिलेगा सिक्स पाई बाई सेवन। तो जो पहले वाले को जब सॉल्व करोगे तो ये आएगा आपका cos of cos inverse six pi by seven. ऐसे ही आपको दूसरे वाले को सॉल्व करना है, tan inverse tan eight pi by seven का जो ग्राफ होता है, तो टेन इनवर्स का जो ग्राफ होता है वो ऐसे चलता है, ठीक है ना, फिर ऐसे आएगा और ये पॉइंट आपका क्या होता है, पाई होता है, ठीक है। और एट पाई बाई सेवन आपका पाई से जस्ट आगे मीन्स यहीं पर कोई पॉइंट होगा, और इस लाइन की जो इक्वेशन होगी वो होगी y equal to, ये पॉजिटिव स्लोप और आपके नेगेटिव साइड पर जाकर के इंटरसेक्ट करेगी, ठीक है ना, तो ये होगा आपका x minus पाई। और इसके अंदर जब आप एट पाई बाई सेवन पुट करेंगे तो आपको मिलेगा eight pi by seven minus pi, जो कि होगा आपका पाई अपॉन सेवन। इसका जो आंसर आएगा वो आएगा पाई अपॉन सेवन। और इस पूरे का आपको क्या करना है, कॉस निकालना है, तो ये बन जाएगा आपका कॉस पाई, जिसकी वैल्यू कितनी होती है माइनस वन। तो बच्चों ये जो ग्राफ्स होते हैं ना, बड़े इंपॉर्टेंट ग्राफ्स होते हैं, इनको अच्छे से ध्यान में रखिए, ठीक। अगर ये आपके ध्यान में होंगे तो आप इसको आराम से सॉल्व कर लोगे और आपका जो आंसर हो जाएगा वो सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, जो कि सही आंसर है। क्लियर है? इसी के साथ हमारे जितने भी सिंगल चॉइस क्वेश्चंस थे वो हमने सारे देख लिए हैं। आगे बात करते हैं आ, अपने जो पैसेज है उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए थे उनके बारे में। तो चलिए बच्चों आगे बात करते हैं, और ये है हमारे पैसेज वन। और पैसेज वन में देखिए क्या दे रखा है आपको। आपको एक फंक्शन दिया है आर से आर में, और बोला गया है कि x cube plus a x square plus twelve x plus b cubic function है। Then आपको बताना है maximum value of a for which f x is one one. देखिए फंक्शन वन वन कब होता है क्यूबिक, जब हमेशा या तो इंक्रीजिंग होता रहे या ऑलवेज डिक्रीजिंग होता रहे, ठीक है। तो देखिए दोनों ही केसेज के अंदर आपके सामने क्या होगा, आपके क्वेश्चन नंबर एट और नाइन दोनों यहीं पर दिए गए हैं, तो यहीं पर देखते हैं। इसके अंदर देखिए आपको क्या करना होगा, हमेशा इंक्रीजिंग कब होगा आपका function, ठीक है, जब इस क्यूबिक का क्या हो जाएगा, डिस्क्रिमिनेंट जीरो हो जाएगा, जब इसके अंदर एफ डैश एक्स आपके पास में क्या हो जाए, जब इसके एफ डैश एक्स वाली जो इक्वेशन होगा आ, उसका जो डिस्क्रिमिनेंट आएगा वो क्या हो जाए, वो नेगेटिव हो जाए। क्यों? क्यों अगर वो जीरो हो गया तो एफ डैश एक्स जीरो आ जाएगा, और जीरो आ जाएगा तो फिर वहां पर आपके पास में जीरो भी आ सकता है, लेकिन अगर पॉजिटिव आ गया तो उसकी दो वैल्यूज आ जाएगी, और दो वैल्यूज तब आती है जब उसमें पॉइंट ऑफ मैक्सिमा और पॉइंट ऑफ मिनिमा आ जाए, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो सबसे पहले तो हमने एफ डैश एक्स निकाला, जो आएगा आपका three x square plus two a x और प्लस ट्वेल्व। और इसके वन वन होने के लिए क्या होना चाहिए, इसका डी जो है ना वो लेस देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए। तो इसके डी की बात करेंगे तो आएगा four a square minus four into three into twelve और that will be less than equal to zero. Four चला जाएगा बाहर तो पीछे बचेगा a square minus thirty six will be less than zero, a minus six into a plus six will be less than और इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से आपको ए का इंटरवल मिलेगा माइनस सिक्स से लेकर के सिक्स के बीच। तो यहाँ पर ये क्या होगा, ये वन वन होगा जब ए ऐसा होगा। इसका मतलब ये भी हो गया कि जब ए ऐसा नहीं होगा तब ये वन वन नहीं भी होगा, ठीक है। तो जो दूसरा वाला जो पार्ट है ना, इसका आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा आपका मेनी वन, ठीक है। और पहले क्वेश्चन में आपको पूछा है कि maximum value of a for which function will be one one, तो इन सब के लिए ये वन वन होगा, लेकिन इनमें सबसे बड़ा जो नंबर है वो आपका सिक्स होगा, तो इसका तो आंसर हो जाएगा आपका थर्ड। और साथ में दूसरा जो नाइन्थ क्वेश्चन है उसका आंसर मेनी वन आएगा एक तो, और क्योंकि जो क्यूबिक इक्वेशंस होती है उसकी जो रेंज होती है हमें पता है ऑल रियल नंबर होती है, तो रेंज और कोडोमेन बराबर है, तो function आपका ऑन टू भी होगा, और इस तरीके से इसका भी जो आंसर होगा वो आपका थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट पैसेज। नेक्स्ट क्या है देखिए, नेक्स्ट पैसेज दे रखा है आपको इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री से। देखिए क्या है, देखिए इसमें आपको ये तो फॉर्मूला दे रखा है जो आप सबको पता है, आपको जरूरत भी नहीं थी इसकी, ठीक है। तो सबसे पहले नाइन्थ क्वेश्चन के लिए आपको क्या करना है, ठीक है, नाइन्थ क्वेश्चन के लिए आपको इसको सॉल्व करना है, ठीक है। आ, तो सबसे पहले तो देखिए आपको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री लगा करके function निकालना है। आपको दे रखा है कि y equal to f x एक पैराबोला है having its axis is parallel to y axis, इसकी एक्सिस y axis के पैरेलल है तथा इसका वर्टेक्स ये है, and it is passes through the point zero comma one, then find the value of this. तो वैल्यू तो आ जाएगी, पहले function निकालते हैं कि क्या आएगा। तो देखिए कैसे निकालेंगे। Function निकालने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले y axis के पैरेलल अगर देखिए कोई भी अगर आपके पास में एक्सिस वाला अगर पैराबोला ड्रॉ करना होगा तो या तो वो ऐसा आएगा या फिर ऐसा आएगा। अब हमें ये पता है कि ऐसा अगर कोई भी पैराबोला मानना हो जिसका वर्टेक्स आपको पता हो तो उसका समीकरण क्या होता है, x plus one by two का whole square will be equal to latus rectum मान लेते हैं कि उसकी लेंथ k है into y minus three by four.
अब ये ऊपर वाला होगा या नीचे वाला होगा, ये जो आपकी जो ये कंडीशन दी हुई है ना, इससे ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर के पॉजिटिव आ रहा है तो ऊपर वाला हो जाएगा, के नेगेटिव आएगा तो नीचे वाला हो जाएगा। इससे पास करवाते हैं, देखिए कितना आएगा, यहाँ से आएगा आपका वन बाई फोर, इधर आ जाएगा k one minus three by four, ये भी आपका फोर होगा तो फोर से फोर कट जाएगा, और के की वैल्यू कितनी आ गई, के की वैल्यू वन आ गई, और के वन आ गया। तो अब हम बात करते हैं, देखिए इक्वेशन क्या होगी, तो हम थोड़ा अगले पेज पे चलते हैं, वापस आ जाएंगे, लेकिन अगले पेज पे जाएंगे तो मिट जाएगा। चलिए इधर ही देखते हैं। तो अब इसको देखिए कैसे सोल्व करेंगे, तो k equal to one जब इसमें पुट करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो देखिए इधर से आएगा four x square plus four x plus one बराबर k को वन पुट कर दिया, नीचे से फोर से फोर कट जाएगा, फोर वाई माइनस थ्री, तो यहाँ से y की वैल्यू आएगी बच्चों x square plus x plus one, ये थ्री इधर आकर के ये भी फोर बन जाएगा तो फोर कॉमन आकर के कट जाएगा, और y ही आपका function f of x है, तो इसकी जगह पे जब इसको पुट करेंगे, तो इसकी जगह पे जब इसको पुट करते हैं तो देखिए यहाँ से आएगा अपने पास कितना, ये आएगा टेन इनवर्स, नीचे एक्स एफ एक्स से पुट कर दिया वन प्लस, उसमें से एक एक्स को कॉमन ले लिया एक्स प्लस वन, और ऊपर कुछ, अब ऊपर अपने पास में वन है तो वन को लिख दिया x plus one minus x, और इसको सॉल्व करते हैं। देखो बच्चों इसको सॉल्व करेंगे तो इसमें ये फॉर्मूला लग जाएगा ऊपर वाला, ये बन जाएगा tan inverse x plus one minus tan inverse x, और इसके अंदर वैल्यूज पुट कर दीजिए कहाँ से कहाँ तक, आपको सिग्मा में दे रखा है एन इक्वल टू वन से लेकर के एन तक, और वन से लेकर एन तक की वैल्यू जब इसमें पुट करेंगे तो सबसे पहले तो आएगा tan inverse n plus one minus tan inverse one, नहीं tan inverse two, one put करेंगे तो tan inverse two minus tan inverse one, ऐसे ही टू पुट करेंगे तो आएगा tan inverse three minus tan inverse two, और ऐसे आपका चलता रहेगा। लास्ट में जब एन पुट करेंगे तो आएगा tan inverse n plus one minus tan inverse n. तो देखिए क्या कैंसिल आउट हुआ, टू से टू कैंसिल आउट हो गया, इधर से सेकेंड टर्म बच रही है आपकी, थ्री से थ्री भी कैंसिल आउट हो जाएगा आगे से, तो सेकेंड टर्म बच रही है तो लास्ट से भी आपकी सेकेंड टर्म बचेगी, और लास्ट से सेकेंड टर्म है आपके पास में tan inverse n plus one minus tan inverse n, tan inverse one, इधर से सेकेंड टर्म क्या थी आपकी वन, और लास्ट से सेकेंड टर्म रहेगी आपकी ये। इसमें वापस ये फॉर्मूला लगाएंगे तो देखिए यहाँ से हमें अपना आंसर मिल जाएगा, टेन इनवर्स ऊपर तो n plus one minus n, n आ जाएगा, और नीचे आ जाएगा one plus n, one into n plus one, तो ये बन जाएगा एन प्लस टू। तो tan inverse n upon n plus two, ये हमारा क्या होगा, आंसर होगा। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है आपका, tan inverse n upon n plus two, आपका जो थर्ड ऑप्शन होगा ना वो यहाँ पर क्या होगा, सही होगा। बच्चों थोड़ी सी यहाँ पर जगह कम थी इसलिए आप इसको स्टेप बाय स्टेप देखिएगा क्वेश्चन को, नहीं तो हो सकता है कि आपको थोड़ा समझने में इसमें दिक्कत आ जाए।
चलिए अगले क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम अगले पेज पे चल लेते हैं पहले से ही, ताकि इस तरीके से ना हो। और इसके अंदर क्वेश्चन को ध्यान से अगर हम देखें एक बार तो कॉट इनवर्स टू से लेके cot inverse two n square तक, सो टू एट और एटीन है हमारे पास, और लास्ट में cot inverse two n square. और फिर हम वापस आकर के अपना ऑप्शन चेक करेंगे। तो चलते हैं अगले पेज पे। देखिए वहां पर आपके पास में क्या था, यहाँ पर था आपके पास में cot inverse two plus cot inverse eight plus cot inverse eighteen up to cot inverse two n square. तो सबसे पहले तो देखिए इसकी जनरल टर्म की अगर बात करें हम आरथ टर्म की, तो वो कॉट इनवर्स में उसको टेन इनवर्स में कन्वर्ट कर दें तो ये हो जाएगा one upon two n square. और इसको देखिए हमें क्या करना है, वापस उसी फॉर्मूले में कन्वर्जन के लिए इसको क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड। तो ऊपर तो बनेगा देखो बच्चों टेन इनवर्स टू, और नीचे सबसे पहले हमें वन चाहिए, और इधर आ जाएगा four n square minus one. अब देखो बच्चों आपको दिखाई दे रहा होगा कि इसको कैसे लिखना पड़ेगा। इसको लिखना पड़ेगा अपने को टेन इनवर्स, नीचे तो हो जाएगा देखो one plus two n plus one into two n minus one, और ऊपर भी देखिए हमारा काम हो गया टू एन प्लस वन और minus two n minus one. अब इसके अंदर अपन फॉर्मूला लगा देते हैं और सिग्मा लगा देते हैं। तो देखिए टेन इनवर्स ये बन गया two n plus one minus tan inverse two n minus one, और इसमें आपको सिग्मा अप्लाई करना है कहाँ से कहाँ तक, वन से लेकर के एन तक। एन दे रखा है, ठीक है, तो इसको हम आर के फॉर्मेट में ले लेते हैं क्योंकि टी आर लिया है ना वहाँ पर, ताकि थोड़ा सा अपने को लगाने में इजी रह जाए। यहाँ पर आर ले लें सब जगह पे, ठीक है, तो ये भी आर हो जाएगा, ये भी आर हो जाएगा, ठीक है। इसमें आर के अंदर वैल्यूज पुट कर दें वन से लेकर के एन तक, तो देखिए कितना आएगा। इसमें जब वन पुट करेंगे तो ये बनेगा टेन इनवर्स थ्री और ये बनेगा माइनस का टेन इनवर्स वन प्लस, जब टू पुट करेंगे तो टेन इनवर्स फाइव और ये बन जाएगा माइनस का टेन इनवर्स थ्री। ऐसे थ्री पुट करेंगे तो सेवन माइनस फाइव बन जाएगा। तो देखिए थ्री से थ्री कट जाएगा और जैसे आगे सेवन और फाइव आ रहा है तो इधर से ये भी कट जाएगा। फिर से देखिए इधर से सेकेंड टर्म बच रही है तो लास्ट से भी सेकेंड टर्म बचेगी। जब आप एन पुट करोगे तो ये पहली टर्म होगी और ये दूसरी टर्म होगी, तो लास्ट से आपके पास में बच जाएगा tan inverse two n plus one minus tan inverse, उधर से बचेगा वन। इसमें वापस फॉर्मूला लगाएंगे तो ये बनेगा tan inverse two n plus one minus one is two n divide by one plus two n plus one into one. इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ गया tan inverse n upon n plus one, ठीक है। लेकिन आपने ध्यान से देखा होगा आपको वहां पर ऑप्शन जो थे ना वो कोट में दे रखे थे, और कोट में ये आंसर कितना हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा cot inverse n plus one upon n.
इस आंसर को आप ध्यान से देख लीजिए और उधर पीछे चल करके अपन देखेंगे कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। Cot inverse n plus one upon n हमारा सही आंसर है। अब जैसे मैं पिछले पेज पे जाऊंगा तो ये चीज़ें मिट जाएगी यहाँ से, ठीक है। तो आप ध्यान से इसको देख लें आंसर को, cot inverse n plus one upon n, और देखते हैं कि ऐसा कौन सा ऑप्शन है। देखिए वहां पर अपने पास में कितना आ रहा था, cot inverse n plus one upon n, और ऐसा हमारा कौन सा ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन जो कि सही होगा। ठीक है बच्चों, तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन। आगे बात करते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट शायद हमारे शुरू हो जाते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। ठीक है, तो देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या है। सो फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर था देखो हमारे पास में g time f of zero बराबर वन, ये ऑप्शन है, third option f of f of zero, g of f of one और f of g of one. ठीक है, तो हमें ये सारे क्या करना है, सॉल्व करना है। तो चलिए देखते हैं। तो हम सब में देखें तो हमें निकालना क्या है, एफ ऑफ जीरो और f of one, g of zero, ये सारी वैल्यू चाहिए सबसे पहले। तो सबसे पहले हम एफ ऑफ जीरो की बात करें अगर, तो देखो बच्चों एफ ऑफ जीरो की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए एफ ऑफ जीरो के लिए इसमें जीरो पुट करेंगे तो देखिए इसमें आएगा आपके पास में maximum of one plus zero पर वैल्यू जीरो ही होगी, ये वन हो जाएगा और वन माइनस कॉस जीरो की वैल्यू जीरो आ जाएगी। और हमें इसमें से मैक्सिमम लेनी है तो एफ ऑफ जीरो की मैक्सिमम वैल्यू कितनी आएगी बच्चों, वन आएगी। ऐसे ही देखिए हमें जी ऑफ जीरो भी चाहिए, तो जी ऑफ जीरो हमारा कहाँ से आएगा, यहाँ से आएगा, इसमें से। तो इसमें से देखिए मैक्सिमम जब निकालेंगे जी ऑफ जीरो, तो इसमें देखो बच्चों जब जीरो पुट करेंगे तो ये होगा वन, इसमें कोई चेंज नहीं होगा। इसमें जीरो पुट करेंगे तो ये भी वन हो जाएगा। तो जी ऑफ जीरो की जो वैल्यू आ रही है मेरे पास में वो भी कितनी आ रही है, वन। इसके अलावा मेरे को और अगर मैं देखूं ध्यान से तो मेरे को एफ ऑफ वन चाहिए, तो एफ ऑफ वन के बारे में बात करते हैं। देखो बच्चों कितना होगा, एफ ऑफ वन वापस आपका यहाँ से निकलेगा। इस बार इसमें देखो वन पुट करते हैं, देखिए कितना आएगा। वन पुट करने से ये होगा one plus sine of one, और ये होगा आपके पास में वन, और ये होगा one minus cos of one. तो देखो बच्चों इसमें से सबसे बड़ा नंबर कौन सा होगा, देखिए ये तो सिर्फ वन है, इसमें साइन वन ऐड हो रहा है, इसमें कॉस वन सब्ट्रैक्ट हो रहा है, और आप सबको पता होगा साइन वन और कॉस वन दोनों क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। तो सबसे बड़ी वैल्यू आपकी ये होगी। तो एफ ऑफ वन की जो वैल्यू आएगी आपके सामने वो आएगी one plus sine of one. अब आते हैं अपने ऑप्शंस को चेक करते हैं, तो देखते हैं कि पहला ऑप्शन क्या होगा। ठीक है, सो चलिए बात करते हैं। पहले ऑप्शन में आपको चाहिए g time f of zero कितना होगा। तो देखिए g time f of zero के अंदर हम बात करें तो एफ ऑफ जीरो वन है मेरा, और एफ ऑफ जीरो को अगर वन पुट करें तो यहाँ से देखिए जी ऑफ वन की वैल्यू आएगी, और जी ऑफ वन कितना होगा, तो जी ऑफ वन हमने निकाला नहीं, जी ऑफ वन भी देखिए यहाँ से आ जाएगा। जी ऑफ वन की वैल्यू आएगी आपके पास में मैक्सिमम ऑफ वन और जीरो, और मैक्सिमम ऑफ वन और जीरो में से क्या आएगा आपके पास में, मैक्सिमम वन होगा। तो जी ऑफ वन की वैल्यू वन होगी और यहाँ से वन आ रहा है, that means पहला ऑप्शन आपका सही है।
तीसरे ऑप्शन की बात करें, देखो बच्चों एफ ऑफ जीरो की वैल्यू वन है, तो यहाँ से आएगा एफ ऑफ वन, और एफ ऑफ वन की वैल्यू कितनी है, एफ ऑफ वन की वैल्यू वन प्लस साइन वन, तो ये भी आपका ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर थ्री भी। इधर बात करते हैं एफ ऑफ वन कितना है बच्चों, एफ ऑफ वन है वन प्लस साइन वन, तो देखिए वन प्लस साइन वन कितना होगा, तो यहाँ से अगर हम देखें तो ये हो जाएगा g time f of one, और एफ ऑफ वन की वैल्यू है one plus sine one, one plus sine one. तो देखो बच्चों यहाँ पर जब आप पुट करेंगे वन प्लस साइन वन, तो देखिए यहाँ से तो आएगा आपके पास में कितना, जी के अंदर पुट करना है तो यहाँ पर आएगा वन और यहाँ पर आएगा one plus sine one minus one. तो यहाँ पर देखो आपके पास में दो चीजें बनेगी, मैक्सिमम ऑफ वन और वन से वन कट जाएगा, उधर से आ जाएगा साइन वन। तो इन दोनों में से बड़ा कौन होगा, तो साइन वन की वैल्यू वन से छोटी होगी क्योंकि 57 डिग्री पे वन नहीं होता है, तो मैक्सिमम जो मान आएगा वो वन ही आएगा। और इस तरीके से सेकंड ऑप्शन भी आपका सही है। इसके बाद जी ऑफ जीरो की वैल्यू वन है, तो यहाँ से फिर से एफ ऑफ वन बनेगा और एफ ऑफ वन की वैल्यू हम निकाल चुके हैं वन प्लस साइन वन, तो ये ऑप्शन भी आपका सही है। तो इस तरीके से आपके जो चारों ऑप्शन है यहाँ पर वो क्या है, सही है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू, देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर आपको ये दे रखा है और बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो देखिए बच्चों इसको ध्यान से अगर देखें तो ये तो है कॉस इनवर्स एक्स, इसको आप क्या लिख सकते हैं, देखिए कॉस इनवर्स एक्स और वन बाई टू को लिख सकते हो आप कॉस सिक्सटी डिग्री, ठीक है ना। वन बाई टू को क्या लिख सकते हो आप, कॉस सिक्सटी डिग्री। इसके बाद रूट थ्री बाई टू को क्या लिख सकते हो, रूट थ्री बाई टू को लिख सकते हो रूट थ्री बाई टू नहीं साइन सिक्सटी डिग्री, और साथ में आपके पास में one minus x square root over one minus x square. एक बार थोड़ी देर के लिए अगर मैं x को l क्या पुट कर लूँ, कॉस अल्फा पुट कर लूँ, तो देखो बच्चों ये बन जाएगा cos inverse cos alpha cos sixty, और ये भी साइन अल्फा बन जाएगा साइन अल्फा साइन सिक्सटी, तो ये बनेगा कॉस अल्फा माइनस सिक्सटी, और इधर है हमारे पास में कॉस इनवर्स एक्स प्लस। अब देखिए cos inverse of cos theta जो होता है ना वो आपके पास में थीटा हमेशा नहीं होता है, ठीक है ना, क्योंकि देखिए यहाँ पर अल्फा माइनस सिक्सटी आ रहा है तो ये आपका देखिए सिक्सटी के करस्पॉन्डिंग चेंज होगा। जब आपका x जो होगा, ठीक है ना, वन बाई टू से बड़ा होगा तब ये अलग तरीके से खुलेगा। जब कॉस थीटा जब आपका सिक्सटी डिग्री से अल्फा जब सिक्सटी डिग्री से बड़ा होगा तब यहाँ पर वैल्यू कैसी आ जाएगी, यहाँ पर वैल्यू पॉजिटिव आ जाएगी, ठीक है, तो ये पॉजिटिव साइन के साथ में खुलेगा, और नहीं तो ये वैल्यू आपके पास में कैसी होगी, जब नेगेटिव होगा तो फिर ये नेगेटिव, जब अल्फा की वैल्यू सिक्सटी डिग्री से छोटी होगी, ठीक है, तो ये नेगेटिव आ जाएगा, और नेगेटिव आएगा तो फिर ये उल्टा खुलेगा आपका सिक्सटी माइनस अल्फा के हिसाब से खुलेगा। देखो बच्चों यहाँ से आएगा आपके सामने cos inverse x plus alpha minus sixty, alpha किसको लिया था, कॉस इनवर्स एक्स को ही लिया था, और माइनस कॉस इनवर्स सिक्सटी।
ठीक है। लेकिन ऐसा कब होगा, ऐसा तब होगा जब हमारे पास में अल्फा कैसा होगा, less than one by two, x कैसा होगा, लेस देन वन बाई टू होगा, ठीक है। और अगर x की वैल्यू वन बाई टू से बड़ी हो गई, ठीक है, x की वैल्यू वन बाई टू से बड़ी कब होगी, जब एंगल आपका कैसा होगा, एंगल आपका सिक्सटी डिग्री से क्या हो जाएगा, one by two sixty degree से छोटा हो जाएगा, तो ये कैसे खुलेगा, तब ये खुलेगा कॉस इनवर्स एक्स, ये माइनस साइन के साथ खुलेगा, तो ये आएगा minus cos inverse x plus cos inverse sixty. तो देखिए यहाँ पर तो इससे ये कट जाएगा और बाकी ये आपके सामने क्या हो जाएगा, ये बच जाएगा। अब देखिए आपको जो वैल्यूज निकालनी है f of two by three, तो टू बाई थ्री देखो इसमें पुट किया जाएगा और यहाँ पर जब टू बाई थ्री तो पुट करने की जरूरत नहीं, कॉस सिक्सटी आ जाएगा, तो ये बिल्कुल सही है आपका पहला option. F of two by three ये गलत हो जाएगा अगर पहला सही है तो। F of one by three, one by three देखो बच्चों इसमें नहीं ऊपर वाले में पुट किया जाएगा, तो वो पाई पाई थ्री नहीं होगा, इसमें इन दोनों का एडिशन होगा, तो ये गलत हो गया ऑप्शन। यहाँ से देखो f of one by three, f of one by three होगा cos inverse one by three plus cos inverse one by three, two cos inverse one by three minus cos inverse, cos inverse के अंदर आपके पास में कितना आएगा, यहाँ पर देखो सिर्फ सिक्सटी आएगा, जिसकी वैल्यू होगी आपकी वन बाई टू, ठीक है ना। यहाँ पर भी वैल्यू कितनी है, वन बाई टू, ठीक है। तो cos inverse one by two जो होगा वो सिक्सटी डिग्री होगा, तो बिल्कुल this minus pi by three, तो आपका फोर्थ ऑप्शन क्या है, सही आंसर है। तो पहला और चौथा ऑप्शन आपका यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट होगा। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, और क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर आपको यहाँ पर बताना है ऑड इवन फंक्शन कौन सा है, ठीक है। तो देखिए पहले को अगर चेक करोगे तो सीधा सा आपको दिखाई दे रहा है कि ये इवन फंक्शन होगा, क्योंकि जैसे ही माइनस वन पुट करोगे तो ये तो माइनस वन होगा, लेकिन इसके अंदर आपका जो पार्ट है वो प्लस हो जाएगा। तो देखिए बस कुछ नहीं, ये टर्म इधर आ गई, ये इधर आ गई, तो एफ ऑफ माइनस एक्स जो है आपके पास में वो एफ ऑफ एक्स के बराबर आ रहा है, तो ये तो कैसा फंक्शन होगा, इवन फंक्शन होगा। और हमसे कौन सा पूछा है कि ऑड फंक्शन पूछा है, तो पहला तो ऑड नहीं होगा। दूसरे पे आते हैं, दूसरे में आने के लिए y को किससे पुट करना पड़ेगा, माइनस एक्स से, क्योंकि हमें f of x और f of minus x में रिलेशन चाहिए। तो f of x plus f of minus x, इधर y को माइनस एक्स से पुट करेंगे तो देखिए कितना आएगा, y को माइनस एक्स पुट कर दिया तो ये तो बन गया f of x into root over one minus x square, और y को माइनस एक्स से पुट करेंगे तो ये बनेगा minus x into one minus x square. तो इससे ये कट जाएगा और यहाँ से आ जाएगा एफ ऑफ जीरो। अब एफ ऑफ जीरो की वैल्यू क्या होगी, उसके लिए x और y दोनों को जीरो पुट कर दो, तो दोनों को जीरो पुट करेंगे तो ये भी बनेगा f of zero plus f of zero बराबर x और y दोनों को जीरो पुट करेंगे तो इधर भी एफ ऑफ जीरो, तो ये कट जाएगा और एफ ऑफ जीरो की वैल्यू आ जाएगी आपकी zero. F of zero zero आ रहा है तो f of x plus f of minus x zero आ गया, तो एफ ऑफ माइनस एक्स किसके बराबर होगा, माइनस एफ एक्स के बराबर होगा। और इस तरीके से ये जो फंक्शन है आपका ये कैसा हो जाएगा, ऑड फंक्शन हो जाएगा बच्चों। आगे बात करते हैं तीसरे ऑप्शन के लिए। तीसरे में भी आपको ऐसे ही चेक करना है। एफ ऑफ माइनस एक्स कितना आएगा, एफ ऑफ माइनस एक्स आएगा signum of sine of minus x cube, तो ये हो जाएगा आपका minus x cube. Sine of minus x cube कितना होता है, sine of minus x cube होता है आपका signum of minus sine theta, so minus sine x cube. और सिग्नम के अंदर भी माइनस साइन पुट करते हैं तो बाहर आ जाता है, तो बाहर आ जाएगा minus signum of sine x cube, और इसको आप वापस क्या लिख सकते हो, माइनस ऑफ एफ एक्स। तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, ये भी आपका ऑड फंक्शन हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन भी आपका सही है। चौथा नन ऑफ these दिया है तो उसको चेक करने की जरूरत है नहीं। तो दूसरा और तीसरे दो फंक्शन ऑड है, पहला आपका इवन होगा और चौथा नन ऑफ these कुछ नहीं होगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर फोर, देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर आपसे पूछा है which of the following statements is not correct. ध्यान से देखिए क्वेश्चन को कई बार हम सही से पढ़ते नहीं है और हमारे क्वेश्चन को गलत कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन पार्ट क्या है देखिए, pi upon four into greatest integer x plus cos pi upon three into greatest integer x is non periodic. बिल्कुल सही बात है। देखिए हम लोगों ने पढ़ा था कंपोजिशन के अंदर कि अगर किसी फंक्शन के अंदर फंक्शन आता है, ठीक है, तो ये पूरा फंक्शन पीरियोडिक तभी हो सकता है जब ये फंक्शन पीरियोडिक हो। और हमें यहाँ पर पता है कि pi upon four into greatest integer x periodic नहीं होता है, या तो वो लीनियर होना चाहिए या फिर वो पीरियोडिक होना चाहिए, तभी पीरियोडिक आ सकता है। तो वो पीरियोडिक नहीं है तो ये आपका ऑल ओवर फंक्शन भी पीरियोडिक नहीं होगा। तो आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि आपको not correct पूछा है, तो बिल्कुल सही ऑप्शन है कि ये पीरियोडिक नहीं होगा। अगला देखते हैं f x equal to l n l n l n l n x is one one function. तो देखिए सबसे पहले अंदर वाले एल एन एक्स की बात करें तो इसकी रेंज होगी आपकी कितनी, माइनस इन्फिनिटी से लेके प्लस इन्फिनिटी। अब अगला लॉग ये तो इनपुट लेगा नहीं, और वो क्या लेगा, वो इनपुट लेगा आपका जीरो से लेकर के इनफाइनाइट तक, और वापस इसी ऑर्डर के अंदर वैल्यूज पुट करेंगे। तो वापस अगले L N of L N x के अंदर अगर बात करें तो उसकी इसकी डोमेन ये हो जाएगी, इसकी रेंज तो ये है लेकिन उसकी डोमेन ये हो जाएगी, और ये वैल्यू जब उसमें पुट करेंगे, ठीक है, तो वो कैसा होगा, वो भी आपको देगा इसी ऑर्डर में देगा माइनस इनफाइनाइट से इनफाइनाइट तक। और आपको पता है कि लॉग कहीं पर भी जब एक कंटिन्यूस ऑर्डर में वैल्यूज लेता है, ठीक है, तो वो आप, उसकी शेप कहीं भी चेंज नहीं होती, वो हमेशा इंक्रीजिंग होगा। तो ये भी आपका यही होगा, ये सेम इनपुट अगले लॉग में जाएगा तो यही आपका ऑर्डर फॉलो होता रहेगा और बिल्कुल ये फंक्शन आपका वन वन होगा। तो आपको बोला गया कि ये फंक्शन वन वन है तो ये सही ऑप्शन है, जबकि आपसे गलत ऑप्शन पूछा है, ठीक है, कि कौन सा ऑप्शन आपका गलत होगा, ठीक है, तो ये ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन तो आपका सही हो जाएगा, ठीक है, तो ये गलत ऑप्शन नहीं है।
ठीक है, आगे बात करते हैं। देखो तीसरे ऑप्शन के अंदर इसकी रेंज क्या होगी। अच्छा एक बार पहले ऑप्शन को दोबारा देखें, sine pi upon four into greatest integer x plus cos pi upon three into greatest integer, ये तो वन वन फंक्शन है, तो ये आपका ऑप्शन गलत हो गया क्योंकि आपको ये सही ऑप्शन है और आपको गलत ऑप्शन पूछा है, तो ये ऑप्शन सही नहीं होगा। पहले को एक बार दोबारा देखते हैं, sine pi upon four greatest integer x plus cos pi upon three into greatest integer x, ठीक है, is non periodic, ठीक है, ये पीरियोडिक होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए साइन के अंदर आ रहा है pi upon four greatest integer x और कॉस में आ रहा है pi upon three greatest integer x, ठीक है। तो अंदर आपके पास में क्या हो रहा है, उसमें ग्रेटेस्ट इंटीजर आ रहा है और ग्रेटेस्ट इंटीजर आपका जो होता है, ठीक है, वो पीरियोडिक फंक्शन नहीं होता है, ठीक है ना। ग्रेटेस्ट इंटीजर आपका पीरियोडिक नहीं होता है क्योंकि उस वो आपका वैल्यूज वहां पर चेंज नहीं करता है, ठीक है, वो हर पॉइंट पर आपको कुछ ना कुछ नया देता रहेगा, ठीक है। तो ये फंक्शन आपका नॉन पीरियोडिक होगा और नॉन पीरियोडिक होगा तो ये स्टेटमेंट भी आपका सही हो जाएगा, ठीक है ना। पहला ऑप्शन भी सही है और दूसरा ऑप्शन भी सही है, ठीक है, क्योंकि ये गलत तो तब होता ना जब यहाँ पर इसमें लिखा हुआ होता कि that is the periodic, ठीक है। ये नॉन पीरियोडिक फंक्शन है और नॉन पीरियोडिक फंक्शन है, इसका मतलब क्या हो गया कि ये आवर्ती फलन नहीं है, तो ये तो सही बात है, ये आवर्ती फलन नहीं होगा आपका, ये वन वन फंक्शन है, ये बात भी सही है। तीसरे के अंदर देखते हैं कि इसकी रेंज ये आएगी या नहीं आएगी। तो इसकी रेंज की अगर बात करें, ठीक है, तो इसकी रेंज आएगी हमारे पास में कितनी, ठीक है, एक बार देखते हैं, हाँ तीसरा पार्ट। तो इसकी रेंज के बारे में अगर बात करें तो इसकी रेंज कैसे निकालेंगे, तो देखिए यहाँ पर एक फैक्टर कट रहा है, तो एफ एक्स बराबर आ जाएगा आपके सामने x minus six into x minus one divide by x minus one, तो ये कट जाएगा, ये कट जाएगा तो आपके पास में बचेगा एफ एक्स बराबर एक एक्स भी है नीचे, x minus six divide by x. आपने लीनियर अपॉन लीनियर की रेंज पढ़ी होगी यार तो आपको सीधा पता होगा, और सीधा नहीं पता है तो आप निकाल सकते हैं। एक तो आप इसमें x equal to one put नहीं कर सकते और x equal to one नहीं पुट कर सकते, तो आपको रेंज के अंदर कभी भी माइनस फाइव नहीं मिलेगा। वन पुट करने से माइनस फाइव आ रहा है, आर में से एक तो माइनस फाइव हटेगा और एक इनके जो कॉफिशेंट्स का जो रेशियो होता है ना वो रेंज में नहीं आता है और उसकी वैल्यू वन आ रही है, तो माइनस फाइव और वन रेंज में नहीं होंगे, जबकि आपको दे रखा है माइनस वन और माइनस फाइव, तो ये इसकी रेंज गलत है और ये रेंज गलत है, तो ये तीसरा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चौथा ऑप्शन देखते हैं। चौथे ऑप्शन में दे रखा है log tan inverse x then g x बराबर f x minus f of minus x is an even function. तो आपको जी एक्स फंक्शन को चेक करना है कि वो कैसा होगा। तो देखिए इसके अंदर अगर हम बात करें, ठीक है, तो देखिए जी एक्स क्या होगा, एफ ऑफ एक्स, और एफ ऑफ एक्स का मतलब हो गया l n of tan inverse x minus f of minus x l n of tan inverse minus x, ठीक है, और आपको चेक करना है कि ये इवन फंक्शन है या नहीं। ठीक है, आ, तो देखिए एल एन ऑफ ये कितना हो जाएगा, tan inverse x divide by tan inverse minus x. ठीक है, tan inverse of minus x क्या होता है, माइनस टेन इनवर्स एक्स, तो ये तो क्या हो जाएगा, ये तो अनडिफाइंड हो जाएगा, और अनडिफाइंड हो जाएगा तो जी एक्स आपका इवन फंक्शन की तो बात ही नहीं होगी, तो चौथा ऑप्शन भी आपका क्या होगा, इनकरेक्ट होगा। तो तीसरा इनकरेक्ट है, चौथा इनकरेक्ट है। ठीक है, इसमें पहला जो ऑप्शन है आपका ये भी दे रखा है आंसर में, तो एक बार इसको और क्रॉस चेक कर लेते हैं, ठीक है, कि ये आपका होगा या नहीं होगा। ठीक है, तो ये तो आपके दोनों सही ऑप्शन है, तीसरा और चौथा। ठीक है, देखिए जब भी आपके सामने एक फंक्शन ऐसा आता है, ठीक है, जिसके अंदर कंपोजिशन हो, तो अंदर वाला फंक्शन, पूरा फंक्शन तभी आपका पीरियोडिक होता है जब आपके अंदर वाला फंक्शन या तो पीरियोडिक हो और या फिर वो कैसा हो, या फिर आपके सामने वो कैसा फंक्शन हो, वो आपका लीनियर फंक्शन हो। तो एक बार लीनियर वाली टर्म इसमें से कैंसिल आउट तो नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से, देख लेते हैं। Sine pi by four x minus pi by four fractional part of x, ठीक है, और प्लस कॉस, क्योंकि देखिए फ्रैक्शनल पार्ट जो होता है ना वो आपका पीरियोडिक होता है, तो इसको एक बार चेक कर लेते हैं। Cos pi upon three, so pi upon three x, लेकिन ये कटेगा तो नहीं कैसे भी, minus pi upon three into fractional part of x. तो इसको अगर सॉल्व करें तो यहाँ से आएगा sine A cos B minus cos A sine B, और यहाँ से आएगा cos A cos B plus sine A sine B. तो एक बार सॉल्व करते हैं, देखिए इसको थीटा मानते हैं, पाई अपॉन, लेकिन ये पाई अपॉन फोर है, इधर पाई अपॉन थ्री है, गड़बड़ हो जाएगा। एक बार चलिए ओपन करते हैं, देखते हैं कितना आएगा। Sine pi upon four x और साथ में आएगा sine A cos B cos pi upon four fractional part of x, ठीक है, minus sine pi upon four fractional part of x, और साथ में कितना आ जाएगा, साथ में आ जाएगा cos pi upon four x. ठीक है, ऐसे ही कॉस को ओपन करेंगे तो कॉस के अंदर आ जाएगा cos A cos B plus sine A sine B. ठीक है, तो इसके अंदर ये जो एक्स वाली जो टर्म है वो रहेगी आपकी। अच्छा अच्छा हाँ, ये आपका पीरियोडिक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये किस फॉर्मेट में बन गया, देखो ये जो फंक्शन आएगा ना अब इसमें देखिए इसके अंदर तो है आपका लीनियर और इसके अंदर आपका क्या है, फ्रैक्शनल पार्ट। ठीक है ना, तो लीनियर और फ्रैक्शनल पार्ट दोनों आ रहे हैं। ठीक है, तो लीनियर भी आपका पीरियोडिक होता है और जब लीनियर हो, आता है तो फंक्शन आपका पीरियोडिक हो जाता है, और जब फ्रैक्शनल पार्ट आता है, ठीक है, तो भी आपका फंक्शन क्या हो जाता है, पीरियोडिक हो जाता है। ठीक है, तो ये जो फंक्शन हो जाएगा आपका ये कैसा हो जाएगा, पीरियोडिक हो जाएगा, जबकि आपको क्या दे रखा है, नॉन पीरियोडिक, तो आपका जो पहला ऑप्शन है वो भी यहाँ पर क्या होगा, सही हो जाएगा। ठीक है, तो पहला, तीसरा और चौथा तीनों सही होंगे यहाँ पर।
आगे बात करते हैं question number five. Question number five क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर आपको इसको सॉल्व करना है, tan inverse one by root two minus tan inverse this. तो देखिए बात करते हैं कितना आएगा। देखिए पहले वाले को सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, और देखिए यहाँ पर ये ग्रेटेस्ट नहीं है, क्योंकि ग्रेटेस्ट जब होता है ना तो दिया हुआ होता है, ठीक है। तो पहले वाले को तो सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, इसको करते हैं। तो देखिए इसको लिखा हमने माइनस का tan inverse root five minus two root six जो है उसको लिखा root three minus root two का होल स्क्वायर। लिख सकते हैं ऐसा? बिल्कुल लिख सकते हैं, आप करके देख लीजिए इसको ओपन। तीन प्लस दो पाँच minus two root six divide by one plus root two into root three. ये कितना होगा बच्चों, ये होगा माइनस का टेन इनवर्स, और यहाँ से आ जाएगा आपके पास में root three minus root two divide by this, so that is root three minus root two, ठीक है, और बाहर माइनस साइन। अब देखिए इसके अंदर भी आपके पास में एक कंडीशन होती है, अगर a इंटू बी आपके पास में कैसा हो, ठीक है, या ऐसे ये कहें कि root three minus root two divide by one plus root two root three इसको लिखेंगे तो बिल्कुल ये हो जाएगा plus tan inverse root two, और इधर आपके पास में कितना है, इधर है आपके पास में tan inverse minus one upon root two, तो इसको आप लिख सकते हो कॉट इनवर्स रूट टू, और ये आ जाएगा माइनस में tan inverse theta plus cos cot inverse theta हो जाएगा पाई पाई टू और minus tan inverse root three, और रूट थ्री आपको सबको पता होगा कितना होता है, पाई पाई थ्री। तो इसको सिंप्लीफाई करोगे तो 90 minus sixty that is thirty degree, pi pi six आएगा। तो आपको ये बताना है कि ये किसके से ग्रेटर हो और किसके बराबर है। तो एक तो पाई पाई सिक्स के बराबर है और इससे जो छोटे नंबर है उससे बड़ा होगा और पाई पाई ट्वेल्व से बड़ा होगा, बट इन दोनों नंबर से छोटा होगा, तो पहला और चौथा ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर आपको दिया है कि इसका सम कितना होगा। तो देखिए ध्यान से, ऐसे क्वेश्चंस कर चुके हैं हम काफी बार। इसको कन्वर्ज करेंगे सबसे पहले किसमें, tan inverse three divide by एक वन चाहिए होता है यहाँ पर, तो ये बन जाएगा n square plus n minus two. अब देखो टेन इनवर्स वन प्लस इसके फैक्टर हो जाएंगे, इसके फैक्टर आएंगे बच्चों n plus two into n minus one, करके देख लीजिए n square plus two n minus two और माइनस एन, तो प्लस एन बचेगा और माइनस टू, ऊपर लिख दिया एन प्लस टू और माइनस एन माइनस वन, जो देखिए आपका थ्री के भी बराबर हो जाएगा एन से एन कट के। तो यहाँ से आपको मिलेगा tan inverse n plus two minus tan inverse n minus one.
यहाँ पर देखिए बच्चों, जब वैल्यूज पुट करोगे आप वन से लेके इन्फिनिटी तक, तो यहाँ पर एकदम कैंसिलेशन नहीं चलेगा। Tan inverse three minus tan inverse zero आएगी पहली टर्म, दूसरी term tan inverse four minus tan inverse one आएगा, फिर आपके सामने tan inverse five minus tan inverse two आएगा, और फिर आपके सामने tan inverse six minus zero one two three four five minus two, तो tan inverse six minus tan inverse three आ रहा है। फिर सेवन पुट करेंगे तो आ, फिर सेवन आएगा, तब इधर आएगा टेन इनवर्स फोर। तो देखिए अब कैंसिलेशन शुरू हुआ है यहाँ से, इससे ये कटेगा, इससे ये कटेगा, इसे इसके आगे वाली टर्म से ये कटेगा, ये कटेगा, ये कटेगा, ये सब कटेंगे। लेकिन इनिशियली आपकी तीन टर्म बचेगी इसके अंदर। तो इनिशियली देखिए आपको दूसरी, चौथी और छठी टर्म बच रही है, तो लास्ट से भी आपकी तीन टर्म बचेगी। लेकिन लास्ट में देखिए जब इन्फिनिटी पुट करोगे ना तो तीनों में ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन पहले वाली तीन टर्म बचेगी क्योंकि यहाँ पर दूसरे वाली तीन टर्म बच रही है। तो वहाँ पर टेन इनवर्स इन्फिनिटी तीन बार आएगा और टेन इनवर्स इन्फिनिटी तीन बार आ रहा है, इसका मतलब आपके पास में आएगा pi by two plus pi by two plus pi by two minus tan inverse zero zero होता है, minus tan inverse one pi by four होगा और माइनस टेन इनवर्स टू, ये आपका आंसर होगा। अब बच्चों ये चेक कर लीजिए कौन कौन से ऑप्शन के बराबर है। सबसे पहले तो आपको टेन इनवर्स टू के अंदर भी ऑप्शन दे रखा है, तो इसको सिंप्लीफाई कर लिया, pi by two plus pi by two pi, pi plus pi by four हो गया फाइव पाई पाई फोर, तो ये आपका चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। इसके बाद बात करें तो ये ऑप्शन भी सही होगा क्योंकि टेन इनवर्स टू को आपको लिख सकते हो cot inverse one by two. इन दोनों में से भी एक ऑप्शन सही होगा। देखो बच्चों कैसे, pi by two minus tan inverse two को लिख सकते हो सीधा कितना, कॉट इनवर्स टू, तो ये बनेगा pi by two plus pi by four, तो ये बन जाएगा three pi by four plus cot inverse two. तो पहला ऑप्शन भी आपका सही है, लेकिन दूसरा ऑप्शन गलत होगा क्योंकि कॉट इनवर्स थ्री तो कहीं से आएगा ही नहीं, तो दूसरा ऑप्शन आपका गलत है। पहला, तीसरा और चौथा ये तीनों ऑप्शन आपके क्या है यहाँ पर सही होंगे। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। और क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर आपको इसको सॉल्व करना है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, आप सबको पता होगा डिफ्रेंशिएशन वाली इक्वेशंस को कैसे सॉल्व करते हैं, इसको डिफ्रेंशिएट करके। तो एक बार इसको डिफ्रेंशिएशन करेंगे एफ डैश एक्स, तो ये बनेगा three x square plus two x into f dash one plus x का differentiation one f double dash two. ठीक है, और यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें वन पुट कर देना है। तो वन क्यों पुट कर रहे हैं, क्योंकि देखिए एफ डैश में वन पुट किया गया है, तो एफ डैश में वन पुट किया है तो हम भी यहाँ वन पुट करेंगे। तो एफ डैश में जब वन पुट करोगे तो ये तो आ जाएगा एफ डैश वन, इधर आ जाएगा two time f dash one. तो यहाँ से आपको एक इक्वेशन मिलेगा, देखो एफ डैश वन को इधर ले आना plus f double dash two plus three, तो बराबर minus three, equation number one.
ठीक है बच्चों, चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट एक्स का डबल डिफरेंशिएशन करते हैं, एफ डबल डैश एक्स, तो वो आएगा बच्चों सिक्स एक्स प्लस इसका differentiation two time f dash one. इस बार देखो बच्चों एक्स की वैल्यू टू पुट करेंगे। इस बार टू पुट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि एफ डबल डैश में टू आ रहा है, तो इसमें जब टू पुट करेंगे तो यहाँ से आपको इक्वेशन मिलेगा f double dash two minus two time f dash one और बराबर में कितना आ जाएगा, इसको उधर ले गए तो इस बार आएगा, आपने टू पुट किया इस बार तो इस बार ट्वेल्व आएगा, इक्वेशन नंबर टू। आगे बात करते हैं एफ ट्रिपल डैश एक्स, इसको तीन बार डेरिवेटिव किया तो इस बार आ जाएगा सिक्स और इसमें हम थ्री पुट करेंगे, एफ ट्रिपल डैश थ्री की जो वैल्यू है आपके सामने वो कितनी आ जाएगी, उसकी वैल्यू आ जाएगी सीधी आपके पास में सिक्स, तो इसका मान तो सिक्स होगा। इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो देखिए आपके पास में एफ डैश वन और एफ डबल डैश टू आएगा। इसको एज ए लीनियर इक्वेशन लेके सॉल्व करें तो कैसे करेंगे, देखिए इसको टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं पहली इक्वेशन को और दोनों को ऐड कर देते हैं, तो two time f double dash plus f double dash हो जाएगा three time f double dash two, इधर आ जाएगा आपके पास में माइनस सिक्स और प्लस ट्वेल्व, तो दैट इज सिक्स, तो एफ डबल डैश टू का मान कितना आ जाएगा, इसका मान टू आ जाएगा। ये आ गया एफ डबल डैश टू। अब निकालते हैं f dash one, so f dash one यहाँ से निकाल लेते हैं, पहले वाले से भी निकाल सकते हो। एफ डैश वन कितना आ जाएगा बच्चों, एफ डबल डैश टू की वैल्यू टू पुट करें तो यहाँ पर जब टू पुट करेंगे, ठीक है, तो ये इधर आ जाएगा और इधर जब आएगा तो यहाँ पर टू पुट करेंगे इधर आकर माइनस फाइव हो जाएगा, तो इसका मान आ जाएगा माइनस फाइव। अब चेक करते हैं कि अपने कौन कौन से ऑप्शन सही है, ठीक है, तो ये वैल्यूज हम वहाँ पुट कर देते हैं तो हमारा जो फंक्शन बनेगा वो फंक्शन आएगा, देखो बच्चों एफ ऑफ एक्स बराबर x cube plus f dash one कितना आया था minus five, minus five x square, f double dash two आया था टू प्लस टू एक्स और एफ ट्रिपल डैश थ्री आया था सिक्स प्लस सिक्स, ये आएगा। F of zero one two और थ्री, ये चार वैल्यू चाहिए बच्चों आपको फिर से। तो पहले देखते हैं, देखो f of zero, f of zero की वैल्यू आ जाएगी आपकी सिक्स। इसके बाद देखते हैं देखो बच्चों f of one, f of one की वैल्यू कितनी आ रही है, एफ ऑफ वन की वैल्यू आ रही है हमारे पास में one plus six seven eight और वन नाइन, और नाइन माइनस फाइव फोर, इसकी वैल्यू आएगी फोर। अब निकालते हैं f of two, f of two कितना आ रहा है देखो बच्चों, एफ ऑफ टू की वैल्यू आएगी eight minus four into five twenty plus four और प्लस सिक्स, ठीक है ना, टू पुट करना है, बिल्कुल सही। छः और चार दस, दस और आठ अट्ठारह माइनस बीस, इसका मान आएगा आपका दो, कितना माइनस का दो। तो देखो पहला ऑप्शन सही है क्या, f of zero plus f of two, छः माइनस दो बराबर चार, तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है आपका, f of zero plus f of two बराबर एफ ऑफ वन। ऐसे ही आप बाकी ऑप्शंस चेक करें, उसके लिए एफ ऑफ थ्री चाहिए होगा, तो एफ ऑफ थ्री देखते हैं कितना आएगा। एफ ऑफ थ्री निकालेंगे तो आएगा twenty seven minus nine into five forty five plus six और प्लस सिक्स, कितना आ रहा है बच्चों, six plus six twelve, twelve plus twenty seven thirty nine minus forty five, तो इसकी वैल्यू आएगी आपकी minus six. F of three बराबर minus six. F of zero plus f of three बराबर जीरो आ रहा है, बिल्कुल सिक्स माइनस सिक्स, ये भी सही होगा। तीसरा ऑप्शन देखें, f of one plus f of three बराबर f of two, f of one plus three, one था फोर और थ्री था माइनस सिक्स, दोनों को ऐड करेंगे तो माइनस टू आएगा, ये ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। F of zero plus two बराबर f minus f of one, तो ये तो गलत हो गया क्योंकि पहला ऑप्शन आपका सही था। तो इस तरीके से आपको इन क्वेश्चनों को टैकल करना है। क्लियर है? तो ये हो गया आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कंप्लीट। तो चलो बच्चों आगे बात करते हैं इंटीजर टाइप क्वेश्चंस के बारे में। तो देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन, और पहले क्वेश्चन में देखिए हमसे क्या बोला गया है। A function fx is defined for all positive integers and satisfy f of 1 equal to this and f of 1 to f of n will be equal to this for n will be greater than 1. If f of 2004 will be equal to a by b where a and b are the relatively prime, then find the value of this. देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले तो आपको ये एक इक्वेशन दे रखी है, आप एक इक्वेशन और लिखिए f of one plus f of two up to f of n plus one तक, और n plus one तक मीन्स आपने n को n plus one से सब्सटीट्यूट कर दिया तो इधर आ जाएगा n plus one का whole square into f of n plus one, that is equation number two, और ये है आपकी इक्वेशन नंबर वन। अब आप टू में से वन को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो देखिए इससे ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, तो इधर सब कट जाएंगे, सिर्फ एक बचेगा f of n plus one. Two minus one कर रहे हैं हम लोग, है ना, माइनस इक्वल टू, बाकी सब कट जाएगा क्योंकि इसमें एक टर्म ज़्यादा हो जाएगी, और उधर आ जाएगा n plus one का whole square into f of n plus one, और साथ में आएगा माइनस का n square into f of n. तो देखिए कितना आएगा यहाँ से, f of n plus one वाली टर्म को इधर ले आते हैं तो ये बनेगा आपका n square plus two n plus one, और उधर उसका कोएफिशिएंट वन है जो इधर आकर के हो जाएगा minus one into f of n plus one, और उधर है आपके पास में कितना, उधर ये चला जाएगा n square into f of n. तो देखिए क्या होगा, इस वन से वन कट जाएगा और यहाँ से अगर हम f of n plus one की वैल्यू देखें तो f of n plus one आ जाएगा हमारा कितना, f of n plus one को इधर ही रखा, इसको उधर ले गए तो देखिए एक n कॉमन आकर के कट जाएगा तो उधर आएगा n डिवाइड बाई नीचे कितना आ जाएगा n प्लस टू, और साथ में आएगा मेरा कितना f ऑफ n।
अब देखिए यहाँ से हम मेरे को वैल्यू किसकी निकालनी है, एफ ऑफ 2004। तो देखिए एफ ऑफ 2004 कितना आएगा, एफ ऑफ 2004 हो जाएगा आपका 2000, एन को 2003 पुट करना पड़ेगा, सो 2003 तब ये 2004 बनेगा, डिवाइड बाई 2005 और इंटू एन को कितना पुट किया 2003। तो अब निकालेंगे एफ ऑफ 2003, तो 2003 के लिए इसको क्या पुट करेंगे, 2002 पुट करेंगे। सो 2002 पुट करेंगे तो ये बन जाएगा 2002 divide by 2004 into f of 2002। अब 2002 के लिए क्या करेंगे, 2002 के लिए 2001 पुट करेंगे, सो 2001 डिवाइड बाई 2003, और ऐसे चलता रहेगा ये कब तक, जब तक आपके पास में एफ ऑफ 1 ना आ जाए। तो जब एफ ऑफ 1 आएगा यहाँ पर, ठीक है, आ, उसके पहले देखिए इसके अंदर आपको 2 पुट करना पड़ेगा, तो वो बनेगा 2 डिवाइड बाई 4। जब 2 पुट करोगे तो 2 divide by 4 into f of 2, और जब एफ ऑफ 2 निकालेंगे तो आपके पास में आएगा 1 divide by 3 into f of 1, और एफ ऑफ 1 की वैल्यू आपको दे रखी है 2005। तो ये आ जाएगा आपका पूरा एफ ऑफ 2004। अब देखिए क्या बचा, क्या कैंसिल आउट हुआ। देखिए 2003 से 2003 कटेगा, इसके बाद इधर 2002 आएगा उससे ये कटेगा, फिर आगे वाली टर्म से 2001 कटेगा, ये सारे कट जाएंगे। इधर से नीचे से दो टर्म बची है ना, तो उधर से ऊपर से दो टर्म बचेगी, मीन्स ये कैंसिल आउट हो जाएगी आपकी। और साथ में 2005 से 2005 भी कट जाएगा। तो ऊपर इधर तो बचा 1 और 2 और उधर बचा सिर्फ 2004, तो 2 डिवाइड बाई 2004। इसको सिंप्लीफाई कर दीजिए तो आपके सामने आ जाएगा 1 डिवाइड बाई 1002, क्योंकि ए और बी रिलेटिवली प्राइम है, दोनों में कोई कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए। ये आपका ए बाई बी है, तो इसका मान कितना होगा, A plus B minus hundred, one plus one thousand two that is one thousand three minus one thousand, तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर जीरो थ्री। ठीक है, इस तरीके से हम इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर 2। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर आपको बोला गया है कि ये जो एक फंक्शन है, इस फंक्शन की रेंज क्या होगी, इसकी रेंज ए से बी है, तो ए प्लस बी का टेंथ प्लेस क्या होगा। देखिए इससे रेंज कैसे निकालेंगे। देखिए 1 2 3 4, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करो, इसको इसके साथ करो। ऐसा क्यों करते हैं, तो जनरली जो सिमेट्रिक पोजीशंस होती है ना उनको आपस में मल्टीप्लाई करते हैं, 4 और 1 5, 2 और 3 5। तो इसको मल्टीप्लाई किया तो हमें मिला x square plus five x plus four, और यहाँ से भी आएगा x square plus five x plus six, और साथ में आ जाएगा प्लस फाइव। अब मेरे को इसकी रेंज निकालनी है, तो इसमें देखिए x square plus five x plus four को मैं क्या कर लूँ, टी मान लूँ। तो इस पूरे को अगर टी माना तो ये तो टी बनेगा और ये बन जाएगा टी प्लस टू बन जाएगा और प्लस फाइव, तो ये कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा मेरा t square plus two t plus five.
जो कि कितना होगा t प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस फोर। इसका क्या मतलब हुआ कि इसकी रेंज क्या होगी, तो इसकी जो रेंज होगी मेरे पास में वो आएगी फोर से लेके इन्फिनिटी तक। अगर मेरे से इसकी रेंज पूछी जाए, ये क्वेश्चन होता तो मेरा आंसर आता फोर से लेके इन्फिनिटी, क्योंकि इसकी मिनिमम वैल्यू फोर आ सकती है और मैक्सिमम वैल्यू आपकी इन्फिनिटी तक जा सकती है। लेकिन ये तब होगा जब t belong to all real number हो। बट t हमने किसको माना था, t हमने इस क्वाड्रेटिक को माना था, और इस क्वाड्रेटिक की जो रेंज है, ठीक है, तो t की जो वैल्यू है वो ऑल रियल नंबर होगी या नहीं होगी ये तो हमें चेक करना पड़ेगा, क्योंकि x आपका माइनस छः से छः के बीच में है। तो देखिए जब x माइनस छः से छः के बीच में होगा तो x square plus five x plus four ये और ये मल्टीप्लाई करने से आया था, तो इसके दो रूट्स होंगे, एक तो होगा माइनस वन और दूसरा होगा माइनस फोर। तो माइनस सिक्स जो होगा वो आपका इधर आएगा कहीं पर, और प्लस सिक्स जो होगा वो आपका इधर आगे की तरफ आएगा कहीं पर भी, ठीक है। अब देखो इसके अंदर अगर हम बात करें कि t की रेंज कहाँ से कहाँ आएगी, तो ये तो दिखाई दे रहा है माइनस सिक्स से सिक्स में जो मिनिमम मान आएगा वो तो इधर आएगा, और मैक्सिमम जो आएगा ना वो कहीं माइनस सिक्स से सिक्स के बीच में आएगा, ठीक है। तो मिनिमम कितना आएगा, देखो मिनिमम आएगा मेरे पास में यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर, ठीक है। तो इसकी जो t की जो रेंज आएगी मेरे पास में, ये लग रहा है कि नेगेटिव नंबर से लेकर के आ, कुछ आएगी पॉजिटिव नंबर तक, ठीक। और पॉजिटिव नंबर कब आएगा, आ, जब x मेरा क्या होगा, या तो माइनस सिक्स होगा या प्लस सिक्स होगा। तो हम बात करते हैं सबसे पहले आ, अच्छा यहाँ पर t की वैल्यू माइनस वन है, ठीक है। तो ये देखते हैं कि ये माइनस वन पर ही मिनिमम आ रही है या उससे भी हमारे पास में कोई दूसरा नंबर है, क्योंकि देखिए ये तो जो मिनिमम आएगा ना वो ये तो माइनस वन पे आएगा। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ से इसकी वैल्यू थ्री माइनस थ्री आ जाती है, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं होगा कि इसका भी आंसर माइनस थ्री पे मिनिमम आएगा, क्योंकि माइनस थ्री से लेकर के समथिंग तक है तो उसमें माइनस वन आ जाएगा और हमारा मिनिमम पॉइंट फोर ही होगा। मैक्सिमम हो सकता है कि फिर कोई दूसरा आ जाए। तो चलिए बात करते हैं, एफ ऑफ माइनस सिक्स निकालते हैं, कितना आएगा, एफ ऑफ माइनस सिक्स आएगा बच्चों, देखो minus six plus one minus five minus four minus three minus two और प्लस फाइव। तो इसकी वैल्यू आएगी पाँच चार तीन दो एक सौ बीस प्लस पाँच, there will be one twenty five. ये क्या है, एफ ऑफ माइनस सिक्स, ठीक है। ऐसे ही हम एफ ऑफ सिक्स निकालते हैं, देखिए बच्चों कितना आएगा, एफ ऑफ सिक्स की वैल्यू निकालें अगर तो सिक्स की वैल्यू आएगी seven into eight into nine into ten plus five. तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी देखो बच्चों, nine into seven sixty three into eight zero plus five. अब देखिए कितना आएगा, सबसे पहले जीरो आएगा, फाइव ऐड कर देंगे, eight into three twenty four, two आएगा, और eight into six forty eight और forty eight plus two, forty eight plus two आ जाएगा आपका फिफ्टी। तो फाइव जीरो फोर फाइव आ गया, ठीक है। ये क्या आ रहा है, ये एफ ऑफ सिक्स की वैल्यू आ रही है। इसका मतलब ये हुआ कि एफ ऑफ माइनस सिक्स जो होगा आपके पास में वो आएगा वन ट्वेंटी फाइव और एफ ऑफ सिक्स जो आएगा फाइव जीरो फोर फाइव। तो इसका मतलब टी की जो मैक्सिमम रेंज आएगी ना हमारे पास में वो तो फाइव जीरो फोर फाइव तक जाएगी, ठीक है ना। टी की जो मैक्सिमम वैल्यू आएगी वो फाइव जीरो फोर फाइव तक आएगी। अब जो मिनिमम वैल्यू आएगी वो आएगी माइनस फोर से माइनस वन के बीच। तो माइनस फोर से माइनस वन के बीच में बिल्कुल एकदम मिड पॉइंट पे आएगी और मिड पॉइंट पर उसकी वैल्यू कितनी आ रही है, ठीक है। सिर्फ हमें किसकी बात करनी है, x square plus five x plus four के बारे में, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर ये तो हमने कौन सी वैल्यूज निकाल दी, ये तो हमने पूरे फंक्शन की ही निकाल ली। अगर आप माइनस सिक्स और प्लस सिक्स पर सिर्फ इसकी भी बात करेंगे ना, x square plus five x plus four, ठीक है, तो वो भी आपके सामने क्या होगा, वो भी आपकी माइनस सिक्स से लेकर के सिक्स के ऊपर, क्योंकि देखिए ये माइनस सिक्स वन से बहुत दूर है, ये पास में, तो सिक्स पर ही वैल्यू ज़्यादा आएगी, ठीक है। तो मैक्सिमम वैल्यू तो आपकी यही होगी फाइव जीरो फोर फाइव, लेकिन मिनिमम वैल्यू जो होगी, ठीक है, वो आपके पास में अगर माइनस फोर से माइनस वन के बीच में हम देखें पॉइंट, तो माइनस फाइव बाई टू पर ये मिनिमम होगा और माइनस फाइव बाई टू पर इसकी वैल्यू कितनी आएगी, ये आएगा twenty five by four minus twenty five by two plus four. और ये कितना आएगा बच्चों, देखो इसमें करेंगे तो four into four sixteen plus twenty five minus fifty, तो minus twenty five plus sixteen there will be minus nine by four, जो कि माइनस टू पॉइंट समथिंग है। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये जो पॉइंट होगा ये आपका माइनस नाइन बाई फोर है और माइनस नाइन बाई फोर आपका माइनस वन इसके कहीं ऊपर आएगा, तो मिनिमम वैल्यू आपकी इस पॉइंट पे नहीं आएगी, मिनिमम वैल्यू तो माइनस वन पे आएगी। तो इस तरीके से आपकी जो रेंज होगी इसकी, ठीक है, वो आएगी, मिनिमम वैल्यू तो आएगी आपकी फोर और मैक्सिमम वैल्यू आएगी आपकी फाइव जीरो फोर फाइव, ठीक है। अब आप क्या कर दिए, इसको ऐड कर दीजिए, ऐड करोगे तो आपके पास में आ जाएगा फाइव जीरो फोर नाइन और फाइव जीरो फोर नाइन का आपको यूनिट प्लेस पूछा गया है, तो इसका यूनिट प्लेस कितना होगा, चार आएगा। सो जीरो कॉमा चार जो है वो आपका आंसर है। अगर इसके अंदर रेंज भी पूछी जाती तो आप रेंज भी निकाल सकते हैं, ऐसी बात नहीं, इसकी रेंज जैसे हमने निकाली है फोर से लेके फाइव जीरो फोर फाइव तक, क्योंकि रेंज निकालने के बाद ही हमने यूनिट डिजिट यहाँ पर कैलकुलेट किया है। क्लियर है, थोड़ा अच्छे से देख लीजिए। आगे बात करते हैं next question, question number three. देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर, देखिए find the number of integral values of x in the domain of this function. इस फंक्शन की डोमेन के अंदर इंटीग्रल वैल्यूज देखनी है। तो देखिए सबसे पहले तो बाहर एक लॉग है और ये लॉग के अंदर एक टर्म है, तो इसको अगर मैं ऊपर ले आऊं तो ये भी देखिए बन जाएगा log mod sine x और ऊपर टू चला जाएगा और थ्री को ऊपर ले गया तो वो बन जाएगा एट और बाहर हो जाएगा माइनस साइन। अब दोनों का बेस सेम हो गया तो इसमें लॉग की प्रॉपर्टी लगा देना, लॉग मॉड साइन एक्स, ठीक है, और x square minus eight x plus twenty three divide by eight, के बीच में माइनस साइन है और बाहर आपके पास में फिर से एक लॉग है। इसकी आपको क्या करना है, find the number of integral values of x in the domain. इसकी डोमेन में आपको इंटीग्रल वैल्यूज देखनी है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे जो बाहर वाला जो पॉइंट है उससे, ठीक है। जो लॉग है बाहर वाला वो हमेशा ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, means log into mod sine x और साथ में x square minus eight x plus twenty three divide by eight, ये क्या होना चाहिए, ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। मॉड साइन एक्स आपको सबको पता होगा जीरो से वन के बीच में लाई करेगा, क्योंकि जीरो और वन तो हो ही नहीं सकता है बेस, और जीरो से वन पे इनइक्वलिटी चेंज हो जाएगी, तो x square minus eight x plus twenty three by eight कैसा हो जाएगा, लेस देन इसकी पावर जीरो जो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो यहाँ से आपको मिलेगा x square minus eight x plus twenty three will be less than eight, x square minus eight x plus fifteen will be less than zero. इसको आप सब लोग सॉल्व कर सकते हो, x minus three x minus five will be less than zero. तो आपका जो आंसर आएगा वो थ्री से लेके फाइव के बीच आएगा, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। अब देखिए एक चीज़ और, क्योंकि ये लेस देन वन आ रहा है तो ये क्योंकि अगेन ये भी टर्म लॉग के अंदर है तो ये भी ग्रेटर देन जीरो होनी चाहिए, बट अगर आप इसका डिस्क्रिमिनेंट चेक करोगे तो इसका नेगेटिव आएगा, तो ये एक्सप्रेशन हमेशा पॉजिटिव होगा, तो इससे आपको कोई आंसर नहीं मिलेगा उधर से, तो आपका जो ऑल ओवर आंसर आएगा वो थ्री से फाइव ही आएगा। लेकिन एक चीज़ और इसके अंदर, क्योंकि देखिए मॉड साइन एक्स आ रहा है तो ये आपका क्या नहीं होना चाहिए, ये आपका जीरो या वन नहीं होना चाहिए, तो इसमें से दो नंबर आपके सब्ट्रैक्ट भी होंगे, एक तो पाई सब्ट्रैक्ट होगा और एक pi plus pi by two आपका सब्ट्रैक्ट होगा, क्योंकि ये जो दो नंबर है ये इसके बीच में आएंगे। लेकिन आपको ये बताना है बस कि इसके अंदर कितने इंटीजर आ रहे हैं, तो इसके बीच में थ्री से फाइव के बीच में वैसे एक ही इंटीजर आएगा, दैट is four, और फोर ना तो इसके इक्वल है और ना इसके इक्वल है, तो आपको नंबर ऑफ इंटीग्रल वैल्यूज पूछी है डोमेन के अंदर, तो उसका आंसर आ जाएगा जीरो वन, ठीक है। और इस तरीके से हमारा जो सही आंसर होगा दैट इज जीरो वन, ठीक है। चलिए डोमेन इक्वल इक्वेशन के अंदर सारी चीजें चेक करें, इसका बेस भी, ये लॉग के अंदर जो टर्म है उसको भी, और इस लॉग के अंदर जो टर्म है इसको भी, तीनों को चेक करके जो तीनों का कॉमन सॉल्यूशन होगा वो आपका आंसर होगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर आपसे पूछा है, हाँ ये देखिए बहुत शानदार क्वेश्चन है आपका।
देखिए तीन इक्वेशन दे रखी है और देखिए तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल होते हैं तो हम जनरली सॉल्व कर लेते हैं आराम से, लेकिन इस क्वेश्चन में क्या है कि आपका फ्रैक्शनल भी यूज हो रहा है, ग्रेटेस्ट भी यूज हो रहा है और नॉर्मल पार्ट भी यूज हो रहा है। ठीक है, तो देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले देखिए अगर हम इस डेटा को देखें ध्यान से 3.1, 4.3 और 5.4, तो इन दोनों का जो डेसिमल पार्ट है वो इसके बराबर है। तो हम एक काम करते हैं, पहली और दूसरी इक्वेशन को तो ऐड करते हैं और तीसरी इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। इससे क्या होगा, इससे देखिए हमें कुछ मिलेगा, उसके बारे में देखते हैं क्या होगा। तो x plus greatest integer of y, fractional part of z को लिख दें z minus fractional greatest integer of z। पहली और दूसरी दोनों को ऐड करना है। X को लिखा x minus greatest integer x, fractional वा, वाले पार्ट को ग्रेटेस्ट में कन्वर्ट कर दो, y plus greatest integer of z plus greatest integer of x fractional part of, अच्छा इसको माइनस करना है, ठीक है, तो यहाँ पर माइनस साइन आएगा और minus sign fractional part of y हो जाएगा माइनस का y plus, ये भी माइनस हो जाए, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा यहाँ पर, आ, क्योंकि y minus greatest integer y होगा तो ये प्लस हो जाएगा और माइनस z और बराबर में आ जाएगा, देखिए तीन और चार कितना होता है सात पॉइंट चार और उसमें से पाँच पॉइंट चार सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो ये टू आ जाएगा। अब देखिए क्या क्या कैंसिल आउट हो रहा है। सबसे पहले देखिए एक्स जेड वाई जेड, तो y माइनस का, z माइनस का, y प्लस का और z प्लस का, ये कैंसिल आउट हो गया। इसके अलावा ग्रेटेस्ट इंटीजर z से greatest integer z cancel out हो गया और कुछ कैंसिल आउट नहीं हो रहा है। इस x minus greatest integer x, देखिए इसको और इसको मिलाकर के वापस लिख सकते हो आप फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x, और इसके साथ में ग्रेटेस्ट इंटीजर y, ये पार्ट काउंट हो चुका है। यहाँ पर ग्रेटेस्ट इंटीजर y और minus plus greatest integer y, तो ये आएगा two time fractional part of x, क्योंकि एक यहाँ से आएगा और एक ये और ये मिलके हो जाएगा, और ऐसे ये आएगा two time greatest integer y और बराबर दो। तो इससे मेरे को ये पता चलेगा कि fractional part of x plus greatest integer of y बराबर कितना होगा, मेरा वन आएगा। अब देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए ग्रेटेस्ट हमेशा इंटीजर होता है, तो ये एक इंटीजर नंबर है और ये भी एक इंटीजर नंबर है, तो इन दोनों का जब डिफरेंस करोगे तो वो आपके पास में क्या आएगा, वो एक इंटीजर आएगा। और फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स अगर इंटीजर आ रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि वो कितना हो सकता है, क्योंकि इंटीग्रल वैल्यू फ्रैक्शनल पार्ट की सिर्फ जीरो ही हो सकती है। और ये जीरो कब होगा, जब x मेरा क्या आएगा, इंटीजर होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि x मेरा कैसा होगा, इंटीजर होगा।
क्लियर है? तो अभी सिर्फ हमने यहाँ से एक कॉन्क्लूजन निकाला है कि x मेरा क्या है, इंटीजर है, और x मेरा इंटीजर है, इसके साथ में मेरे पास में ये इक्वेशन है fractional part of x plus greatest integer of y बराबर वन, ठीक है। और इसी इक्वेशन से एक कंक्लूजन निकला कि x मेरा कैसा होगा, इंटीजर, क्योंकि इंटीजर प्लस इंटीजर ही इंटीजर हो सकता है, ठीक है। और इंटीजर होगा तो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x कितना हो जाएगा आपका, जीरो ही पॉसिबल है और कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, इसको मिटा देते हैं दोबारा, ठीक है, क्योंकि इसमें हमें इक्वेशंस को थोड़ा सा अच्छे से डील करना पड़ेगा, क्योंकि तीन इक्वेशन है और ग्रेटेस्ट और फ्रैक्शनल भी साथ में आ रहा है। देखिए फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x मेरे को यहाँ से पता चल गया कि जीरो होगा, क्योंकि सिर्फ इंटीग्रल वैल्यू जीरो ही हो सकती है, और क्योंकि इंटीजर प्लस इंटीजर ही इंटीजर आ सकता है, इसलिए उसकी वैल्यू डेसिमल में आ ही नहीं सकती। चलिए इसके अंदर अगर फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x को मैं जीरो पुट कर दूं तो मेरे को मिलेगा y into greatest integer of z बराबर चार पॉइंट तीन। अब देखो ध्यान से, क्योंकि ये एक इंटीग्रल वैल्यू है तो ये जो जीरो पॉइंट तीन जो आ रहा है ना वो y की वजह से ही आ सकता है। तो यहाँ से मेरे को ये पता चल जाएगा कि फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ y जो होगा वो कितना होगा, वो मेरा जीरो पॉइंट तीन होगा। और फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ y अगर जीरो पॉइंट तीन है, ठीक है, तो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ y को मैं अगर जीरो पॉइंट तीन यहाँ पुट कर दूं तो यहाँ से मेरे को मिलेगा greatest integer x plus z बराबर पाँच पॉइंट चार माइनस जीरो पॉइंट तीन कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरा पाँच पॉइंट वन। अब देखो पहली वाली इक्वेशन से और इस वाली इक्वेशन से मेरे को और क्या कंक्लूजन मिल रहा है। अच्छा एक चीज और, क्योंकि देखिए x मेरा कैसा है इंटीजर, तो यहाँ पर इस ग्रेटेस्ट को लगाने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि x plus z मेरा कितना हो जाएगा 5.1 आ जाएगा। अब देखिए क्योंकि x मेरा इंटीजर है तो z के अंदर ही फ्रैक्शनल पार्ट होगा, और यहाँ से मेरे को पता चलेगा कि फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ z जो है वो कितना आ जाएगा मेरा, वो कितना आ जाएगा 0.1 आ जाएगा। तो अब देखिए मैं तीन इक्वेशन फिर से बना सकता हूं, और वो तीन इक्वेशन क्या होगी देखिए, क्योंकि मेरे को तीनों फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x की वैल्यूज मिल गई है। फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x zero होगा, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ y 0.3 है और फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ z 0.1 है। तो देखिए जो पहली इक्वेशन है वो है मेरे पास में कितनी, x, या चाहो तो वैसे यहाँ पर तो x प्लस जेड तो मेरे पास में है ही कितना 5.1, ठीक है ना, इस इक्वेशन में तो कुछ आपको चेंज करने की जरूरत है नहीं। X प्लस जेड बराबर 5.1, ये कहाँ से आया था, इस वाले इक्वेशन से। इस वाले इक्वेशन से क्या मिलेगा देखिए, fractional part of x zero है तो y plus greatest integer of z, और ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ z को मैं क्या लिख सकता हूँ, y plus z minus fractional part of z, और फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ z 0.1 है, ठीक है, तो 0.1 को जब मैं इधर लेके आऊंगा तो वो बन जाएगा मेरा 4.4। इसके अलावा देखिए पहली वाली इक्वेशन से क्या होगा, x तो मेरा x है ठीक है, y को मैं क्या लिख सकता हूँ, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ y को y minus fractional part of x, ठीक है, तो वो बन जाएगा मेरा कितना, x plus y into fractional part of y, y minus fractional part of y, और फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ y की वैल्यू कितनी है मेरे पास में, वो है 0.3, और plus fractional part of z जिसकी वैल्यू कितनी है 0.1, तो ये हो जाएगा minus zero point three plus zero point one, या एक काम करें 0.1 को इधर पहले ही ले आए तो ये बन जाएगा आपका 3, और फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ y कितना है 0.3, तो इसकी वैल्यू आ गई मेरे पास 3.3। तो अब देखिए मैंने क्या कर दिया, सब जगह से ग्रेटेस्ट और फ्रैक्शनल को हटा दिया। अब आप इसको आराम से सॉल्व कर सकते हो, तीनों को ऐड कर दिया, so two time x plus y plus z कितना आ जाएगा, तीनों को ऐड कर दो, पाँच और चार नौ, नौ और तीन बारह पॉइंट आठ, तो x plus y plus z कितना आ गया मेरे पास, x plus y plus z आ जाएगा 6.4। ठीक है, अब देखिए आप सारी वैल्यूज निकाल सकते हो। x plus z five point one है, तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर 5.1 पुट करूंगा तो y आ जाएगा मेरा, इसमें से 5.1 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये आएगा मेरे पास में 1.3, और यहाँ से आप y का फ्रैक्शनल पार्ट देख भी सकते हो 0.3 आएगा। Y plus z को 4.4 पुट किया तो x to आ गया, देखिए वो कंडीशन भी ट्रू हो गई, x मेरा इंटीजर आना चाहिए था। और इसके अलावा तीसरी कंडीशन x plus Y को 3.3 पुट किया, x plus Y बराबर 3.3, तो यहाँ से z कितना आ गया मेरे पास, z की वैल्यू आ गई मेरे पास में 3.1। ये वैल्यूज यहाँ पुट कीजिए, आपको क्या पूछा है, three z minus x minus y, so three z minus x minus y कितना आएगा, three into z there will be nine point three minus x two minus one point three, तो इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो फाइनली आपका आंसर आएगा 6। ठीक है, तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा, that is zero comma six, zero six is the correct answer. ठीक है, थोड़ा सा ऐसे क्वेश्चंस को ध्यान से करना बच्चों, इजी होते हैं लेकिन आपको काफ़ी सारे मैनिपुलेशंस इस तरीके से करके देखना होगा। चलिए आगे बात करते हैं next question, that is question number 5। क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर 5 के अंदर आपको इस इक्वेशन को सॉल्व करना है, किस कौन सी इक्वेशन को, एफ ऑफ एक्स बराबर एफ ऑफ माइनस एक्स, लेकिन उसके लिए पहले आपको इस फंक्शनल इक्वेशन को सॉल्व करके x निकालना है। तो इसको आप बहुत आराम से सॉल्व कर सकते हो, एकदम सिंपल इक्वेशन है, two time f of one by x बराबर थ्री एक्स। इसमें x को वन बाई एक्स से रिप्लेस करें तो x आ जाएगा f of one by x plus two time f of x बराबर तीन बटे एक्स। इसको दो से मल्टीप्लाई कर दो और इक्वेशन 2 में से 1 को सब्ट्रैक्ट कर दो, ठीक है ना, दो माइनस एक कर दो, तो देखिए बच्चों कितना आएगा, ये 2 से 2 तो कट जाएगा, यहाँ पर two into two four minus one that is three time f of x बराबर ये आएगा सिक्स अपॉन एक्स और माइनस वहाँ से आएगा थ्री एक्स। थ्री से डिवाइड करेंगे तो यहाँ से एफ एक्स की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास two by x minus x. अब आप इस इक्वेशन को आराम से सॉल्व कर सकते हो। एफ ऑफ एक्स कितना हो जाएगा, two by x minus x बराबर एफ ऑफ माइनस एक्स कितना हो जाएगा, minus two upon x plus x. तो यहाँ से बच्चों आएगा फोर बाई एक्स बराबर टू एक्स, तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ गया टू, तो एक्स की दो रियल वैल्यूज आएगी प्लस माइनस रूट टू। और आपको यही पूछा है इसके अंदर कि the function f is not defined for x equal to zero, तो एक्स इक्वल टू जीरो तो आ ही नहीं रहा है, but for all non zero real numbers x f x will be equal to means इसको सेटिस्फाई कर रहा है, then the number of real solution of this equation. तो इसके जो रियल सॉल्यूशन आ रहे हैं वो कितने आ रहे हैं हमारे, आ, दो सॉल्यूशंस आ रहे हैं। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। और क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर आपको क्या करना है देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर आपसे the set of values of x for which the function this is defined and this is also greater than one, अगर इसका सॉल्यूशन ये है तो a plus b by eight कितना होगा। देखिए बच्चों ये फंक्शन कब डिफाइंड होगा, जब x plus one into x minus four क्या हो जाए मेरा ग्रेटर देन और equal to greater than zero हो जाए, इक्वल टू नहीं ग्रेटर देन जीरो हो जाए। तो इसका आंसर आएगा माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन और यूनियन फोर से इन्फिनिटी। ये तो किसका आंसर है, ये तो मेरा पहले पार्ट का आंसर है। अब इसका आंसर क्या होगा, इसके लिए इसमें लॉग लेना पड़ेगा बच्चों। तो इसमें लॉग लेंगे तो आएगा x plus one into log of x square minus three x minus four will be greater than log one, log one होता है जीरो। तो देखिए बच्चों इन दोनों फैक्टर्स का प्रोडक्ट ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, तो कब होगा, पहला केस बनाते हैं जब ये पॉजिटिव होगा, तो जब x greater than minus one होगा तो ये भी पॉजिटिव होना चाहिए, और ये इसको जब पॉजिटिव करोगे तो आपके सामने आएगा x square minus three x minus four will be greater than one. जब लॉग हटाओगे तो ये आ जाएगा ग्रेटर देन वन। तो यहाँ से आपको मिलेगा x square minus three x minus five will be greater than zero. इसको जब हम सोल्व करते हैं तो देखिए हमें क्या मिलेगा। देखिए अगर इसकी वैल्यू ग्रेटर देन वन है ना तो इसकी value greater than zero automatic हो जाएगी, उसको आपको करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, क्यों वन से कोई भी नंबर अगर बड़ा है तो जीरो से बड़ा है तो आपको दूसरी कंडीशन लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो यहाँ से आपको x की दो वैल्यूज मिलेगी, that is three plus minus nine plus twenty, that is root twenty nine divide by two. तो ये ग्रेटर देन जीरो होगा आपका माइनस इन्फिनिटी से लेके again three minus root twenty nine by two से लेकर के कहाँ तक, three plus root twenty nine by two से लेकर कहाँ तक, इन्फिनिटी तक। तो इसका और इसका आपको दोनों का इंटरसेक्शन लेना है। तो देखिए बच्चों दोनों का जब इंटरसेक्शन लोगे, ठीक है, अच्छा ये तो है तब जब आपका x greater than minus one है, ठीक है, आ, इसकी वैल्यू ग्रेटर देन जीरो, एक तो इस इंटरवल के लिए, दूसरा इस इंटरवल के लिए, ठीक है। अब दूसरा केस बनाओगे जब x greater than minus one में, क्योंकि ये वाला आंसर तो आएगा नहीं, सिर्फ ये वाला आंसर आएगा, और इसका और इसका जब आप एक साथ कॉम्बिनेशन देखेंगे तो ये चार से इनफाइनाइट है और ये नंबर चार से बड़ा होगा, तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा three plus root twenty nine से लेकर के बाई टू से लेकर के इन्फिनिटी तक। ये तो आपका पहले पार्ट का आंसर आ गया। जैसे आप दूसरा केस बनाओगे जब वो नेगेटिव है तो इसमें भी नेगेटिव होगा, और उसके नेगेटिव में फिर आपके पास में ये वाला केस आ जाएगा, क्योंकि ये तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। और इसका और इसका जब आप इंटरसेक्शन देखोगे तो क्योंकि देखो बच्चों ये जो नंबर है आपके पास में three minus root twenty nine, three minus five point something, that is two point something by two, ठीक है ना, two point something by two कितना होगा आपका, माइनस वन पॉइंट समथिंग। तो इसका और इसका जब आप इंटरसेक्शन देखेंगे दोनों का, ठीक है, तो इन दोनों का जो इंटरसेक्शन आएगा वो कहाँ से कहाँ तक आएगा, ठीक है, क्योंकि आपको इसके अंदर हाँ ये कैसा होना चाहिए, लेस देन जीरो आना चाहिए, तो उस केस में आपके पास में इस बार जो आंसर आएगा ना वो इन दोनों नंबर्स के बीच का आएगा, ठीक है। तो क्योंकि इन दोनों का जो इंटरसेक्शन हो गया माइनस वन पॉइंट समथिंग है और माइनस वन यहाँ पर है, तो इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक आपका इंटरसेक्शन आएगा और वो आपका आंसर हो जाएगा three minus root twenty nine by two से लेकर के माइनस वन तक। वैसे इतना तो आपको सोचना भी नहीं, क्योंकि इस टाइप का देखिए आपको आंसर दिया हुआ है, तो सीधी सी बात है यहाँ तो माइनस वन आएगा ही, यहाँ पर ये नंबर आएगा, यहाँ पर ये आएगा और यहाँ पर इन्फिनिटी आएगा। अब आपको a plus b by eight पूछा है, तो इसका आंसर आ जाएगा three plus twenty nine divide by eight, that is thirty two by eight, जो आएगा आपका फोर। तो अगेन जीरो फोर आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बस अगेन डोमेन का क्वेश्चन था तो हर चीज को थोड़ा सा ध्यान से सॉल्व कर ले। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, जो कि आज का आपका लास्ट क्वेश्चन होगा पेपर का। तो देखते हैं इसके बारे में क्या पूछा है आपको। रेंज ऑफ this function, इस फंक्शन की रेंज पूछी है, तो देखिए कैसे निकालेंगे। सबसे पहले इसको करेंगे x square plus one plus e minus one divide by x square plus one. कितना आएगा बच्चों, देखो L N of one plus e minus one divide by x square plus one. कैसे निकालते हैं देखो ऐसे फंक्शंस की रेंज, हम एक्स स्क्वायर प्लस वन से स्टार्ट करेंगे, इसकी जो रेंज आएगी वो कहाँ से कहाँ आएगी, वो वन से लेकर के इन्फिनिटी के बीच में होगी। इसको जब रेसिप्रोकल करोगे तो इसकी जो रेंज आएगी ये इधर वन आ जाएगा, one upon x square plus one, और इसका यहाँ पर कितना आ जाएगा, जीरो। इसको ई माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो e minus one, e minus, ये फंक्शन बनाना है बस आपको इनइक्वलिटी की हेल्प से, इधर वापस जीरो ही आएगा। अब इसमें वन ऐड करेंगे तो इधर तो ई बन जाएगा, इधर बन जाएगा e minus one upon x square minus one plus one, और इधर भी आ जाएगा ग्रेटर देन वन।
अब इस पर एल एन लगाएंगे लॉग, तो देखिए log L N of e minus one divide by x square minus one plus one will be greater than equal to log one, greater than equal to नहीं लॉग वन, और लॉग वन होता है जीरो, और इधर आएगा लॉग ई जिसकी वैल्यू होती है वन। इसका मतलब हुआ कि ये जो फंक्शन है इसकी जो रेंज आएगी हमारी वो आएगी जीरो से लेकर के वन तक, ओपन इंटरवल जीरो से क्लोज इंटरवल वन, जो कि आपको दे भी रखा है ओपन इंटरवल एल से लेके एम तक। तो एल जीरो और एम वन होगा तो जीरो प्लस वन का स्क्वायर आपसे पूछा है, एल प्लस एम का होल स्क्वायर, जो कि कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा आपके पास में वन, और आपका जो सही आंसर होगा यहाँ पर वो कितना हो जाएगा, जीरो वन। ठीक है, तो ये था आपका पेपर पूरा। ठीक है, आज का DCM टेस्ट। ठीक है, इसको आप अच्छे से देखिए और जो भी आपके डाउट्स है उनको अच्छी तरीके से क्लियर कर लीजिए। Okay, thank you very much.